Hello everyone, good afternoon. मैं हूं अभिषेक रमन और मैं एक financial freedom इवेंजलिस्ट हूं। मेरे लाइफ का ये सपना है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उनको मोटिवेट करूं, उनको through education, through information, through analysis, कि वो अपने पर्सनल फाइनेंस को अच्छे से अच्छे सम-, तरीके से समझ पाएं, कहाँ गलती हो रही है, कैसे उसको सही कर सकते हैं, और फिर वो आगे बढ़ें अपने फाइनेंसेस को स्ट्रॉन्ग और I mean wealth creation के प्रोसेस के थ्रू बढ़ें। यही मेरा ख्वाब है और इसी सिलसिले में मैं ये टॉपिक लेके आया हूं। और just for the time being I speak in English just for 2 minutes, specially for those who only understand English. I would be using Hindi language here for this presentation. It's because the entire PPT, that is presentation, is written in English language, so you can definitely understand it through PPT. However, for Hindi speaking guys, there is nothing, you know, uh, present there in the PPT, so I have to use the language Hindi. Coming back to Hindi पे, yes, thank you so much. सबसे पहले तो सब लोग संडे की दोपहर में आप लोग टाइम निकाल के आए, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और आप ये विश्वास रखें, मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं होने दूंगा। बहुत अच्छा यूज करेंगे आज के टाइम का। हम, अ, संडे लर्निंग का डे बनाए हैं तो उसको पूरे अच्छे से यूज करेंगे। आपको टॉपिक दिख रहा है सामने, जो आज का टॉपिक है how to ensure your financial transformation. ये वेबिनार स्टार्ट होने के पहले मैं एक दो चीजें बोल दूं फटाफट। पहली बात, आपके क्वेश्चंस प्लीज अंत के लिए संभाल के रखें। जब ये सेशन एंड हो रहा हो तब मैं आपके सारे क्वेश्चंस का जवाब दूंगा, don't worry. आप इसको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं, कोई जल्दबाजी ना करें। और जल्दबाजी करने वाले लोगों के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। मेरा ये मानना है और ये बहुत बड़ा सत्य है कि लाइफ में कोई चीज जल्दी में नहीं होती। It takes time, good things take time. और मैं आपको गुड थिंग ही देने आया हूं, मैं आपको नॉर्मल कुछ भी उठा के देने नहीं आया हूं। तो प्लीज जल्दबाजी ना करें। दूसरी बात, अगर आप कहीं भी इस थॉट प्रोसेस के साथ यहां पे आए हैं कि मैं आपको कुछ मैजिकल चीज देने वाला हूं, जादू हो जाएगा आपकी लाइफ में, you know, you know ऐसा हो जाएगा आपका कि आप, अ, यहां दो चार अच्छे अच्छे टिप्स मिल जाएंगे और आपकी लाइफ बदल जाएगी, you will make wonderful return, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। एक बार मैं फिर से बोल दूं, स्पेशली जो लोग हिंदी इंग्लिश की रिक्वेस्ट कर रहे हैं, I will try कि मैं हिंदी इंग्लिश मिक्स बात करूं। I will try that I should speak mix into Hindi English. I will still try, but maximum it will be Hindi language. Uh, so please support me. I cannot speak both the languages together. <laughs> <laughs> ऐसा जादू मुझे नहीं आता जहाँ मैं दोनों लैंग्वेजेस एक साथ बोल पाऊँ। But thank you so much for being here. Let's start the topic for the day, how to ensure your financial transformation. And yes, very, very important. I'm talking about transformation. I'm not talking about just a financial solution. मैं एक financial transformation की बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मैं किसी फाइनेंशियल सोल्यूशन की बात कर रहा हूँ। सो, इसीलिए प्लीज कोई सोल्यूशन की बात यहाँ पे ना करो, ट्रांसफॉर्मेशन एक बड़ी स्ट्रांग चीज होती है, तो उसी स्ट्रांग will power के साथ आप ये पूरा प्रेजेंटेशन सुने। टू स्टार्ट द टॉपिक, उसके पहले लॉरेंस ने यहाँ लिखा है सबको wishing you a great success this 2017 and wealth to you all. Thank you so much Lawrence, thank you from everyone, and I also wish everyone कि आपका 2017 आपके फाइनेंशियल लाइफ का one of the main turning year बने, और ये ईयर हो सकता है, ये भी आप सबको पता है। So let's make this year beautiful and use this year for our financial transformation. Okay, so first of all, सबसे पहली बात, आज का करंट सिनेरियो है क्या? आज के अगर करंट सिनेरियो की हम बात करें, और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इससे पहले कि आप और कुछ सोचना शुरू करें मैं आपको बता दूँ, आज का जो सेशन है बहुत ही खास सेशन है। ये मेरे दिल के काफी करीब सेशन है। जैसा मैंने बताया कि मेरा सपना है लोगों को फाइनेंसेस उनका सही से सही कराने में उनकी जितनी मदद कर पाऊँ करना, तो इसीलिए ये सेशन बहुत ही खास है मेरे लिए। और ये सेशन इसलिए आपके लिए खास है कि अगर आपने इस सेशन को प्रॉपरली समझा एंड then you implemented, अगर आप इसको धीरे-धीरे अप्लाई भी करना शुरू करते हैं अपने फाइनेंशियल लाइफ में, तो मैं दावा करता हूँ कि आपकी फाइनेंशियल लाइफ को चेंज होने से कोई नहीं बचा सकता। सो प्लीज इस बात को आप मान लें कि आपको ये ध्यान से सुनना है, और मैंने जैसा बोला है आपके बीच-बीच में जो क्वेश्चन आएँगे मैं उनको बाद में जरूर एंटरटेन करूँगा। सो यस, बात करते हैं सबसे पहले पहले स्लाइड से कि आज का करंट सिनेरियो क्या है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है आप सबको समझने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखिए, मिडिल क्लास का जन्म हुआ ही इसीलिए था ताकि जो बड़े लोग हैं, जो पैसे वाले लोग हैं, वो उनको अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए यूज कर पाएँ। जब पैसे वाले लोग कुछ प्रोड्यूस करते सामान तो वो कंज्यूम कौन करता, इसके लिए उन्होंने एक जबरदस्त एक मिडिल क्लास क्रिएट किया था। और आज फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी एग्जैक्टली वही काम कर रहे हैं। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशंस को यह बात बहुत अच्छे से पता है कि मिडिल क्लास हमेशा पर्पस के पीछे कभी इन्वेस्टमेंट नहीं करता। मिडिल क्लास हमेशा खर्च करता है रिटर्न बेसिस पे, और इसीलिए मिडिल क्लास आपके इस मोटिव का पूरा फायदा उठाते हैं। समझ गए? पूरा फायदा उठाते हैं मिडिल क्लास आपके इस बात का। अभी होता यूँ है कि आज हर मिडिल क्लास, मोस्टली जो मिडिल क्लास है वो कर क्या रहे हैं, वो हमेशा कुछ ना कुछ सर्टेन आउटकम के पीछे भागते हैं कि अगर कुछ फिक्स मिल रहा है तभी मैं इन्वेस्टमेंट करूँगा, कुछ ना कुछ तो फिक्स मिलना चाहिए। और ये जो इंस्टीट्यूशन है ये हमारी मिडिल क्लास की इसी मीडियोकर माइंडसेट का पूरा फायदा उठाते हैं। ये मैं इसको मीडियोकर माइंडसेट क्यों कह रहा हूँ, इसका रीजन मैं आपको देता हूँ, but this is a big scam going over the entire nation. आप ये बात को आज समझें अच्छे से कि क्या हो रहा है, आपका financial transformation कहाँ पे अटका हुआ है, where it is stuck, why your financial transformation is not happening with you, is just because you are stuck with a mediocre mindset, especially when it comes to your finances, and you're not able to understand it. You are always trying to go behind certain outcomes, and that's the reason that they are taking a good advantage of you, your thought process. तो ये पंगा होता है मिडिल क्लास के साथ। मैं कौन से मीडियोकर के माइंडसेट की बात कर रहा हूँ? So let's see mediocre mindset क्या है। एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको। आपको पता है, एक स्टोरी बताता हूँ मैं आपको, इंश्योरेंस की स्टोरी बताता हूँ। सबसे पहले जब इंश्योरेंस कंपनियाँ इंश्योरेंस बेचती थी, बहुत कम लोग लेते थे इंडिया में इंश्योरेंस, कोई नहीं खरीदता था। मैं आपको बता दूँ, point zero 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 one two कुछ परसेंट था इंश्योरेंस खरीदने वालों की संख्या इंडिया में। और जब इंडियंस इंश्योरेंस नहीं खरीद रहे थे, लेकिन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को इंश्योरेंस तो बेचना था, because उसके कारण उनको पैसा बनाना था, तो उन्होंने इंडियन लोगों के माइंडसेट पढ़ा और उन्होंने देखा कि ओ, अगर मैं भारतीय लोगों को कुछ रिटर्न देने लगूं तो वो जरूर इंश्योरेंस ले लेंगे। और आपको पता है तब जाके जो यूलिप फंड आया, जो investment based return in insurance, वो उसका जन्म हुआ। और इसीलिए आज देखिए उसके बाद, अब आप ये बताइए, जो लोग पहले इंश्योरेंस नहीं खरीदते थे, इन्वेस्टमेंट बेस्ड इंश्योरेंस आने से आखिर उनको कैसे इंश्योरेंस की वैल्यू समझ में आने लगी? और पहले तो नहीं समझ में आती थी, लेकिन उसके बाद उनको समझ में आने लगी और वो खरीदने लगे इंश्योरेंस। सेम वे आप एफडी खरीदना चाहते हैं, मतलब आप इंश्योरेंस इसलिए खरीद रहे हैं कि आपको कुछ रिटर्न मिल जाए, जबकि इंश्योरेंस का मकसद रिटर्न देना तो है ही नहीं। रिटर्न के लिए बहुत सारे अलग-अलग आपको फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल है, आप वहाँ पैसे डाल सकते हैं, बट आप खरीदते हैं because आपको कुछ ना कुछ रिटर्न मिल रहा है। और मैं आपको बता दूँ कि भारत में जितने भी इंश्योरेंस प्रोडक्ट अवेलेबल हैं सब पे इंश्योरेंस का जो रिटर्न है वो maximum six to seven percent annually ही है। यस, और अब वो धीरे धीरे उससे भी कम ही होगा, और फिर भी आप वो इंश्योरेंस लेते हैं। मैं अब आता हूँ एफडी पे, फिक्स्ड डिपॉजिट। फिक्स्ड डिपॉजिट का भी पंगा देखिए। फिक्स्ड डिपॉजिट आप देखिए, फिक्स्ड डिपॉजिट में भी लगभग जो रिटर्न मिल रहा है अब तो और कम हो गया और धीरे धीरे सारे बैंक कम ही करेंगे। तो एफडी का जो अभी के आज के टाइम का इंश्योरेंस, अ, रिटर्न है वो लगभग मिल रहा है, अ, छह, सिक्स परसेंट के आसपास का रिटर्न अब सारे बैंक सुनिश्चित करने जा रहे हैं। अब बीच में मैं एक बात बोल दूँ, बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि क्या ये वीडियो मिलेगा इस सेशन के बाद, ये वीडियो इस सेशन के बाद मिलेगा कि नहीं, ये बात मैं अभी नहीं बता सकता हूँ। ये जरूर हम भेजेंगे बाद में रिकॉर्डिंग, बट वो कितने दिनों के बाद जाएगा ये मैं अभी बताना मुश्किल है। लेकिन हाँ, आपको मिल जाएगा, आज नहीं तो कल, हो सकता है दस दिन में, पंद्रह दिन में, सात दिन में, लेकिन वो मिल जाएगा, इतना विश्वास रखिए आप। या फिर हमारा फेसबुक पेज ऊपर लिखा हुआ है, Facebook dot com niftymillionaire, वहाँ पे भी ये वीडियो अवेलेबल होगा, आप वहाँ से भी इस वीडियो को देख सकते हैं। Thank you so much. या एफडी खरीदते हैं आप, एफडी में आपको सिक्स परसेंट के आसपास का रिटर्न मिलता है। अब आप बताइए, एफडी ना आपका इन्फ्लेशन कवर करता है, एफडी आपको मिनिमम रिटर्न जो मिलता है, एफडी मतलब one of the most minimum return है एफडी का पूरे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में, because छह परसेंट तो आपको उस पर भी आपको टैक्सेस वगैरह देना पड़ता है। और सबसे बड़ी बात है कि एफडी की वजह से आपके पैसों की परचेजिंग पावर बिल्कुल खत्म होती जा रही है धीरे धीरे। और लेकिन फिर भी हम एफडी करते हैं because हमें सर्टेन चीज चाहिए। जो मैं फर्स्ट स्लाइड पे बात कर रहा था, सेकंड पॉइंट पे आप देखें कि हमको सिर्फ सर्टेन चीज चाहिए, जहाँ हमको फिक्स कुछ मिलना चाहिए। और मैं आपको बता दूँ, आपकी लाइफ की प्रॉब्लम सबसे बड़ी यही है, जहाँ भी आप सर्टेन चीज के पीछे भाग रहे हैं, ये एक मीडियोकर माइंडसेट है, मैं आपको बता रहा हूँ। आपको अगर पैसे वाला बनना है, आपको बहुत पैसा बनाना है, आपको अपना financial transformation करना है, तो आपको उस ढंग से सोचना भी पड़ेगा। और इससे कोई फायदा नहीं होगा कि आप सर्टेन चीजों के पीछे भागें और फिर भी आप इन चीजों के पीछे भाग रहे हैं। आप, आप, आपको पता है क्या लगता है कि मुझे अगर फाइनेंसेस ट्रांसफॉर्मेशन करना है तो मुझे अपने आप को चेंज करना है, ऐसे थॉट प्रोसेस आपको एक्चुअली सोचना होगा। बट आप ये सोचते हैं कि ओ, मैं अगर कुछ कर लूँ, कहीं ना कहीं ये अगर लास्ट की स्लाइड आप पढ़ें तो you feel कि अगर आप कुछ करेंगे, if you do something you will become rich. But unfortunately that's not the truth. The truth is if you become something then only your finances will transform.
एंड वो बिकम समथिंग में क्या होगा, इसीलिए मैं अभी से बता दूँ, जो लोग यहाँ पे आए हैं, हम किसी भी सर्टेन चीज की बात नहीं करेंगे यहाँ पे। अगर आप इस माइंडसेट से आए हैं तो प्लीज आप अपना वक्त जाया करेंगे मेरे साथ। मैं आपको यहाँ कोई कैसे स्टॉक खरीदें, कौन सा स्टॉक खरीदें, ये सब बताने नहीं आया हूँ। कोई फायदा नहीं होता इससे आपको। पूरे इंडिया में मोर देन टेन चैनल हैं जिनके ऊपर आपको रोज स्टॉक टिप्स दिए जाते हैं, वो भी ऐसे लोगों के द्वारा जो stock market को बीस सालों से एनालाइज कर रहे हैं। आपको ऑडियो, सॉरी ऑडियो कह रहा हूं, डिजिटल वर्ल्ड में आपको मोर देन ट्वेंटी पोर्टल है जहाँ पे आपको स्टॉक टिप्स मिलते हैं। आप खुद ये बात सोचिए कि आखिर आज तक आपका financial transformation क्यों नहीं हुआ, आपके लाइफ में बड़े फाइनेंशियल बेनिफिट कुछ क्यों नहीं हुए? You know पता है क्यों? Because आप हमेशा यही छोटी छोटी चीजों के पीछे भाग रहे हैं। आपने कभी उसको लॉन्ग टर्म में चेंज करने की कोशिश नहीं की है। आपको डिफरेंट माइंडसेट से सोचना पड़ेगा कि, कि आखिर क्यों ऐसा हो रहा है कि मेरे को तो हर दिन टिप्स मिल रहे हैं, दस बारह चैनल, बीस पच्चीस और डिजिटल पोर्टफोलियो पोर्टल्स, सबके सब आपको नए नए टिप्स दे रहे हैं और फिर भी आपका लाइफ कोई बड़ा चेंज नहीं हो रहा है। वो इसलिए नहीं हो रहा है कि आप अपने माइंडसेट को समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। आप ये नहीं समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर financial transformation होता क्यों है, कैसे होता है। और जब तक ये नहीं समझेंगे तब तक आपको कोई कितना भी टिप्स दे दे कोई फर्क नहीं पड़ना। कुछ दिनों के बाद घूम फिर के वही मामला आएगा। आप पाँच लाख से शुरू करेंगे अपने ट्रेडिंग लाइफ और दस साल के बाद पता चला सात आठ लाख पे दस लाख पे जाके अटक गया है मामला। सो प्लीज इस टाइप की चीजों पे लेके ना जाइए कि मुझे कुछ आप दो स्टॉक बता दीजिए, मुझे तीन टिप्स बता दीजिए और मैं उसमें पैसे लगा के बड़ा आदमी बन जाऊँगा। ऐसा नहीं होगा। जब तक आप दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट होंगे तब तक ऐसा नहीं होगा। आपको खुद को एम्पावर करना होगा। और मैं यहाँ पे आपको एम्पावर करने के लिए आता हूँ, ना कि आपको दो स्टॉक टिप्स देने आता हूँ जिससे आपको कोई इंस्टेंट प्रॉफिट हो जाए। No instant gratification at all. आपको financial transformation चाहिए। financial transformation का मतलब अगर आप बहुत लोगों को समझ में नहीं आ रहा तो मैं बता दूँ, मेरे financial transformation का मतलब यही है कि आपकी लाइफ में देर से ही सही, लेकिन जब पैसा आए तो पैसा हमेशा के लिए रहे उसके बाद। ऐसा नहीं कि एक बार में रैंडम पैसा थोड़ा आ गया उसके बाद हो गया मामला, फिर से वैसे ही जैसे थे वैसे ही आगे सिचुएशन में, तो फिर वो कोई मतलब नहीं है। मैं चाहता हूँ कि आपकी लाइफ में एक ऐसा दिन आए जब आपके पास वेल्थ हो, बड़ा वेल्थ हो, आप जो चाहे वो करना चाहते हो, आप उसके बाद पैसा आपके पास टिका रहे, आप अपने सपनों की सारी चीजें करें, आप घर खरीदें, गाड़ी खरीदें, अपना बिजनेस स्टार्ट करें, फिर भी आपके पास पैसा खत्म ना हो।
आप एक तरह से एक मनी मशीन जनरेट कर पाए अपनी लाइफ में। आपके पास एक अनलिमिटेड फंड का सोर्स हो जहाँ धीरे धीरे करके आने लगे। यस, जो मिस्टर दया ने यहाँ वर्ड यूज की, solid foundation, solid solid solution, मैं उसकी बात करने आया हूँ यहाँ पे। तो प्लीज इसी माइंडसेट से यहाँ पे रहिए। अगर किसी को लगता है कि नहीं आपको अभी के अभी चाहिए, दो टिप्स चाहिए, तो प्लीज आप मेरे साथ अपना वक्त बर्बाद ना करें। मैं उसके लिए सही इंसान नहीं हूँ। उसके लिए बहुत सारे चैनल हैं, बहुत सारे पोर्टल हैं जो आज भी कुछ ना कुछ अपडेट आपको देंगे। प्लीज उनकी मदद लीजिए। उसमें कहीं कोई, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप कुछ गलत कर रहे हैं, लेकिन हाँ उससे आपका financial transformation तो नहीं होगा। financial transformation कैसे होता है ये मैं आपको बताता हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। financial transformation कैसे हो, ये charlie munger की स्टोरी से ज्यादा अच्छा कौन हमें सिखाएगा। charlie munger आपको पता है, Bill Gates and Warren Buffett दुनिया के दो सबसे अमीर लोग, दो सबसे सक्सेसफुल लोग, ये कहते हैं कि आज के जीवित लोगों में सबसे इंटेलिजेंट बिजनेस थिंकर अगर कोई है तो वो है charlie munger. यस, इतनी बड़ी पदवी दी गई है charlie munger को ऐसे बड़े लोगों के द्वारा। आइए चार्ली के बारे में कुछ और जाते हैं, जानते हैं। देखिए, आज चार्ली की उम्र लगभग 92 इयर्स की है और कुछ गुडी गुडी बातें जानते हैं चार्ली के बारे में। जब चार्ली 69 इयर्स के ओल्ड हुए तो उस समय उनका नाम दुनिया के 400 अमीर लोगों में आ गया था। अगर मैं उनकी फैमिली सक्सेस की बात करूँ तो 35 इयर्स से वो मैरिड थे, उनके 8 बच्चे और फिर उन बच्चों के ढेर सारे बच्चे। और ओवरऑल बात यह है कि चार्ली को अपनी लाइफ में बहुत सारा पैसा चाहिए था, वो भी उनके पास आ गया था। उनको बहुत सारे बुक्स चाहिए थे, वो भी उनके पास आ गया था। और चार्ली की एक, एक बहुत बड़ा परिवार भी था चार्ली का, जो भी उनका एक सपना था। मतलब चार्ली को जो जो चीजें चाहिए थी चार्ली के पास सब आ गई थी, लेकिन कितने पे? At the age of 69। क्या ऐसा कैसे हुआ कि चार्ली यहाँ तक पहुँच पाए? क्या सब कुछ चार्ली को पुश्तैनी मिली, उनके फैमिली से मिला, या फिर चार्ली ने कुछ किया? तो वो पता चलेगा यहाँ। अभी मैं आपको जो इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ ये आपको जान के बहुत आश्चर्य होगा, बहुत। 1953 में चार्ली 29 इयर्स की एज में थे जब चार्ली का उनकी वाइफ के साथ डिवोर्स हो गया। ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, बहुत अच्छे से सुनिएगा, ये आपको लाइफ में बहुत कुछ सिखा के जाएँगे आज charlie munger. हाँ जी, मैं नहीं सिखा रहा हूँ आपको, charlie munger सिखा रहे हैं आपका, आज आपको बहुत कुछ सिखा के जाएँगे, सुनिएगा। तो मैं जैसा बता रहा था, 1953 में चार्ली 29 ईयर के एज के थे जब उनकी डिवोर्स हो गई उनकी वाइफ से। 21 साल की उम्र में उनकी शादी हो गई थी, यानी 8 साल के बाद उनका डिवोर्स हो गया। डिवोर्स की वजह से चार्ली का सब कुछ चला गया ऑलमोस्ट।
हुआ यूँ कि चार्ली को एलिमनी के रूप में चार्ली को अपना घर तक दे देना पड़ा अपनी वाइफ को, यानी चार्ली के पास कुछ नहीं बचा, सब एलिमनी के रूप में उनको वाइफ को देना पड़ गया। यही नहीं, कुछ दिनों के बाद चार्ली को यह पता चला कि उनका सन, उनके बेटे का नाम था टेडी munger, टेडी को ल्यूकेमिया हो गया। ल्यूकेमिया एक टाइप का कैंसर होता है, वो हो गया है। और उस जमाने में, ये बात होगी 1954 की, उस जमाने में इंश्योरेंस वगैरह चीजें नहीं होती थी और अगर आपको ल्यूकेमिया जैसी खतरनाक बीमारी हुई तो आपका मरना सुनिश्चित था, because उसका इलाज के खर्चे तो नॉर्मल आदमी के पास होते नहीं थे, इंश्योरेंस था नहीं। और एग्जैक्टली यही हुआ charlie munger के साथ। उसके एक साल के बाद, बीमारी पता लगने के एक साल के अंदर टेडी munger की मौत हो गई। अब बताइए, जब चार्ली 31 ईयर के हुए तो चार्ली डिवोर्स थे। डिवोर्स के कारण सारा पैसा खत्म था। बेटे के इलाज में भी एक साल तक पैसा खत्म हुआ, बेटा रहा भी नहीं तो बेटा भी गया, पैसा भी गया और charlie munger की वाइफ भी गई। फैमिली खत्म, पैसा खत्म, दोनों खत्म। इतना ही नहीं, इसके बाद भी बहुत बुरा हुआ। कुछ सालों के बाद ऐसा हुआ कि चार्ली की एक आँख का ऑपरेशन करना पड़ा और उस ऑपरेशन के बाद चार्ली की आँखों का दर्द इतना बढ़ गया कि चार्ली की वो आँख निकालनी पड़ गई और चार्ली एक आँख के रह गए। आज भी चार्ली की एक ही आँख एक्टिव है। जी, ये है चार्ली की हालत जब वो 31 इयर्स के थे और 69 इयर्स में Charlie became world's top 400 rich, one of the world's top 400 richest person on this planet. Wow, क्या उपलब्धि है। आखिर इस स्टोरी से आपको क्या सीखने को मिलता है, क्या ऑब्जर्व करते हैं हम? ये स्टोरी आपको ऑब्जर्व करते हैं। चलिए कुछ चीजें आपके साथ करता हूँ मैं। सबसे पहले चीज, चार्ली ने कभी क्रिब नहीं किया जो उनकी लाइफ में हुआ। बताइए चार्ली से बुरा क्या हो सकता है किसी के लाइफ में? लेकिन चार्ली ने कभी क्रिब नहीं किया। लेकिन हमारे ट्रेडर्स की अगर मैं हालत देखूँ आज के टाइम में, हमेशा मेरी तो आज तक मेरी जिंदगी में तीन चार हजार लोगों से बात हो चुकी ट्रेडर्स इन्वेस्टर से, जो इस मार्केट में 25-30 सालों से हैं उनसे भी बात हो गई, जो नए नए आए हैं उनसे भी बात हो गई। तो हमेशा मोस्टली जो आम ट्रेडर है वो पास्ट के लॉसेस को लेके रोता रहता है, उसके ब्रोकर ने, उसके एडवाइजर ने उसको धोखा दिया, उसकी सर्विसेज गलत थी, इस बात को लेके कंप्लेन करता रहता है। दूसरा ऑब्जर्वेशन अगर मैं देखूँ तो चार्ली ने कभी भी अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए कोई शॉर्टकट नहीं मारा।
राइट? कोई शॉर्टकट नहीं। लेकिन ट्रेडर, अगर मैं आज का ट्रेडर की बात करूं तो ट्रेडर बस इसी बात पे पीछे पड़ा रहता है कि उसको अभी क्या मिलेगा। ट्रेडर, कोई ट्रेडर लॉन्ग टर्म की सोच ही नहीं रहा है। अगर मैं थर्ड ऑब्जर्वेशन पे जाऊं तो चार्ली कभी भी बैठ के लक का इंतजार नहीं कर रहे थे कि मेरा लक बन जाएगा। लेकिन ज्यादातर ट्रेडर इन्वेस्टर क्या कहते हैं कि नहीं नहीं मेरा, खासकर उनका जिनका पास्ट का एक्सपीरियंस बुरा होता है, वो लोग क्या करते रहते हैं, वो कहते हैं कि मेरा मेरा बहुत लॉसेस हो गया, मेरा शायद लक साथ नहीं दे रहा है, मैं अब मार्केट में वापस नहीं जाऊंगा। अरे आप विश्वास करेंगे कि अभी तक मेरी जिंदगी में तीन लोग जिनसे मैंने फोन पे बात की है, तीन लोगों में से ऐसे भी उन लोगों ने बोला है कि नहीं नहीं मेरा एस्ट्रोलॉजर, मेरा बाबा, मेरा गुरु मुझे कहते हैं कि तेरा बेटा अभी सही टाइम नहीं आया है stock market में जाने का। वाओ, मतलब लक बनाने की वेट करते हैं कि मेरा लक कब आएगा। मैं आपको बता दूं चौथे ऑब्जर्वेशन में कि चार्ली ने जो भी उनके लाइफ की रियलिटी थी, जितने भी उनको लॉसेस हो गए थे, फैमिली लॉस, मनी लॉस, वो चार्ली ने उसको एक्सेप्ट किया। लेकिन हमारे, अगर मैं आम ट्रेडर की बात करूं तो आम ट्रेडर को तो लॉस चाहिए ही नहीं, they don't want losses, उनको सिर्फ प्रॉफिट चाहिए। और जो सबसे प्यारा ऑब्जर्वेशन है मेरा इस चार्ली की स्टोरी का, कि जब चार्ली की एक आंख खराब हो गई तो जनरली अगर एक आंख खराब हो जाती है इंसान की तो इंसान दुनिया में सारे होप खत्म कर देता अपनी जिंदगी के। बट चार्ली ने अपने दूसरे आंख को ट्रेन किया। यस, चार्ली ने मेंटली अपने दूसरे आंख को रोज रोज बोलना शुरू किया कि तू ट्रेन हो जा, मेरा एक आंख खराब होने वाला है, तेरा बाजू वाला आंख खराब होने वाला है, now you have to help me, you have to help me. और दूसरे आंख से ही चार्ली ने अपनी पढ़ाई जारी रखी, अपनी लर्निंग प्रोसेस को हमेशा कंटिन्यू रखा। आपको पता है यहां से क्या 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 सीखने को मिलता है? मैं फटाफट बात करूंगा सीखने को क्या क्या मिलता है आपको। सबसे पहली चीज, अपने आप को अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस के बोझ के नीचे ना दबाएं। जो हो गया सो हो गया, किसी को पास्ट का रोने से कुछ नहीं मिला है। और मैं इतना भी जानता हूं कि आपकी लाइफ में चार्ली से बुरा तो नहीं हुआ है, तो रो के कोई फायदा नहीं है। आप पास्ट में देख देख लें, अपने ही लाइफ में देखें, किसी और को देखने की जरूरत नहीं है। आप जब जब रोए हैं क्या उससे आपको कोई फायदा हुआ है? फ्रेश स्टार्ट करें, रोना बंद करें, इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन के पीछे ना भागें। आपको आज ही चाहिए। बहुत सारे मेरे फ्रेंड, मेरे भी फ्रेंड जो IT sector वगैरह में है, बैंकिंग में है, क्रेडिट कार्ड से जाके खरीदते रहते हैं कि नहीं मुझे आईफोन अभी के अभी चाहिए आईफोन। और मैंने अपने कुछ फ्रेंड को सजेस्ट भी किया कि आज अगर तुम सत्तर हजार रुपए लगा के आईफोन खरीद रहे हो और अगर तुम इसको stock market में डाल दो और डिसिप्लिन के साथ इस पे काम करते रहो तो 20 साल में शायद ये पैसा एक करोड़ रुपए हो जाए। तो तुम्हें नहीं लगता कि जब 20 सालों में एक करोड़ होगा तब तुम अपनी लाइफ में बहुत सारी चीजों का समाधान कर पाओगे और तुम अपनी पूरी फैमिली की खुशियां बटोर पाओगे। बट आज सत्तर हजार के आईफोन से क्या मिल जाएगा तुम्हें? आप फटाफट कुछ दो चार अच्छे अच्छे पिक्स निकाल लेंगे because, because iPhone का कैमरा तो सही में बहुत अच्छा है, और कुछ दिनों तक आप खुश रहेंगे, हर जगह देखेंगे, बस हार्डली हफ्ते दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, महीने, इतने की खुशी, उसके बाद खत्म। और गलती से कहीं से ये आईफोन अगर खराब हो गया और चोरी हो गया तो और दुखी होके बैठ जाएंगे। तो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन के पीछे मत भागिए, आप लक का वेट मत करिए। मैं आपको एक चीज बताऊं जो मेरा अपना पर्सनल बिलीफ है कि लक एक ऐसी चीज है जो आप बना सकते हैं। मुझे ये बात पे बिल्कुल विश्वास नहीं है कि किसी का लक होता है पहले से। मैं इस बात पे बिल्कुल इत्तेफाक नहीं रखता। मैं कहता हूं हर कोई अपना लक बनाता है, या तो वो बंदा बनाता है या उसकी फैमिली, उसके पापा, उसके दादा बनाते हैं, बट कोई ना कोई तो मेहनत करता है उसके पीछे। बिना मेहनत के किसी का लक नहीं बनता। मुझे दोस्तों, कई बार मेरे दोस्तों से बात जब होती है खासकर फाइनेंसेस को लेके, तो वो कहते हैं कि नहीं यार आकाश अंबानी तो लक लेके आया ना। आकाश अंबानी लक लेके नहीं आया, उसके पिताजी मुकेश अंबानी और उसके दादाजी धीरूभाई अंबानी ने मेहनत की है उसके लक के पीछे। तो अब आप ये बताइए, अगर आपके दादाजी और आपके पिताजी ने शायद मेहनत नहीं की आपके लक के पीछे, तो क्या आप भी नहीं करेंगे? तो फिर आपके आगे वाली जनरेशन का लक कैसे सही होगा? तो लक, आप इस बात से सहमत हो या ना हो, मैं आपको बोलता हूं लक बिल्कुल बनाया जा सकता है और आप भी बना सकते हैं अपना लक। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपका लक खराब है या सही है। हो सकता है कि आपके पास्ट की चीजें अच्छी ना रहो, उसकी वजह से आपका लक साथ ना रहो, लेकिन अब कर लीजिए ना सही, अब कहां बुराई हो रहा है। हो सकता है कि आपके पास टाइम कम हो, आप लक बनाते नहीं, आपको कुछ खास फायदा नहीं मिलेगा, तो आपके बेटे पोते को तो मिलेगा उसका फायदा, तो वो बना लीजिए। उसके बाद रिस्क से दूर मत भागिए। लॉसेस हर बिजनेस का पार्ट होती हैं, लॉसेस आपकी लाइफ का पार्ट होती हैं। क्या ऐसा कभी होता है कि आपको लाइफ में हमेशा खुशी खुशी मिलती है? दुख भी आते रहते हैं ना। इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप लाइफ को जीना छोड़ देते हैं, लाइफ में नए नए सपना देखना छोड़ देते हैं। उसी तरह प्लीज आप रिस्क से दूर मत भागिए। हर बिजनेस में रिस्क होता है और वैसे ही इन्वेस्टमेंट में भी रिस्क रहेगा, बट उसको एक्सेप्ट कीजिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं आप ब्लाइंड रिस्क लीजिए, कैलकुलेटेड रिस्क लीजिए। लाइफ में कैलकुलेटेड रिस्क लेना जरूरी है, it's must, you can not say no to calculated risk. कुछ नहीं बदलेगा अगर आप कैलकुलेटेड रिस्क नहीं लेंगे तो।
फॉर द टाइम बीइंग आपको शायद कुछ बदलता हुआ दिखेगा, बट लॉन्ग टर्म में अल्टीमेटली आप घूम फिर के वहीं आएँगे। और सबसे जो इंपॉर्टेंट लर्निंग मिली है मुझे charlie munger की स्टोरी से, वो charlie munger भी एक बुक है, विक्टर फ्रैंकल करके एक बहुत बड़े राइटर हैं, उनकी एक बुक है मैन्स सर्च फॉर मीनिंग। उस बुक से charlie munger ने, अ, charlie munger भी वो बुक बहुत सजेस्ट करते हैं सबको। उस बुक में एक लाइन है, when we are no longer able to change a situation, we are challenged to change ourselves. ये लाइन ये कहती है कि अगर हालात को आप नहीं बदल सकते तो सबसे अच्छा होता है कि हालात के को ध्यान देने से अच्छा है आप खुद को बदल लें, बिकॉज हालात को कंट्रोल करना आपके बस का नहीं है, लेकिन आप अपने आप को कंट्रोल जरूर कर सकते हैं। आप अपने आप को जरूर बदल, बदल सकते हैं, अपनी एटीट्यूड को, अपनी लर्निंग को, अपने नॉलेज को, अपने थॉट प्रोसेस को आप जरूर बदल सकते हैं। और चार्ली ने एग्जैक्टली यही किया। विक्टर आगे लिखते हैं, everything can be taken from man but one thing, the last of the human freedoms, to choose one's attitude in any given set of circumstances, to choose one's own way. So वही बात है, आप ये बताइए, किसी भी चार्ली की एक आँख चली गई, चार्ली की वाइफ चली गई, चार्ली का बेटा मर गया, चार्ली का पूरा पैसा खत्म हो गया, तो चार्ली ने क्या घुटने टेक दिए? एक आँख खत्म होने के बाद भी चार्ली ने अपने दूसरे आँख को ट्रेन किया। सो, आप अपने आप को अगर अपने, अपनी जो फ्रीडम है, अपना एटीट्यूड है किसी भी हालत में बने रहने का, अगर आप वो नहीं छोड़ेंगे तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी लाइफ ना बदले, चाहे आपका कोई साथ दे ना दे। और जब आपका एटीट्यूड सही रहेगा तो सारे लोग धीरे-धीरे आपके साथ आएँगे। हो सकता है फॉर द टाइम बीइंग लोग आपसे दूर भागेंगे कि अरे इसके पास तो कुछ रहा ही नहीं, बट वक्त आपके साथ आएगा, because life is all about how your attitude is. So this is one of the best learning from Charlie's stories. Oh, मैं एक दूसरी स्टोरी लेके आया हूँ आपके पास, and it's a very different story, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है ये। मैं इस स्टोरी को पूरा आपको सुनाता हूँ, बहुत छोटी सी स्टोरी है, बहुत बड़ी स्टोरी नहीं है, और ये बहुत लर्निंग देके जाएगी। ये स्टोरी मैंने इसलिए इंक्लूड किया आज के पीपीटी में बिकॉज ये बहुत ही अच्छी सीखने वाली स्टोरी है ये आपको। देखिए स्टोरी का टॉपिक है और इस स्टोरी को मैं अभी सुनाता हूँ आपको। स्टोरी ऐसी है कि एक खूबसूरत सी लड़की, न्यूयॉर्क की लड़की, सोशल मीडिया पे जाके लिखती है। क्या लिखती है वो मैं आपको सुनाता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, आपको मजा आ जाएगा।
बहुत ही खूबसूरत लड़की है। वो बोलती है, मैं ईमानदारी से अपनी बात रखना चाहूँगी यहाँ, मैं बहुत ही खूबसूरत हूँ, वह स्टाइलिश हूँ, मेरे में ढेर सारी अदाएँ हैं, मैं एक ऐसे लड़के से शादी करना चाहती हूँ जिसकी सैलरी $500,000 पर ईयर हो या उससे ज्यादा हो। आपको लग सकता होगा कि मैं लालची हूँ, परंतु वन मिलियन डॉलर्स की सैलरी कमाने वाला भी मिड न्यूयॉर्क में मिडिल क्लास ही काउंट होता है। वैसे मैं बता दूँ कि मैंने पास्ट में $250,000 पर ईयर वाले लड़के को भी डेट किया है और तब जाकर मुझे यह समझा कि मेरी जरूरतें सिर्फ $500,000 वाला लड़का ही पूरा कर सकता है। मैं ये भी जानना चाहती हूँ कि ज्यादातर अमीर लोगों की जो बीबियाँ होती हैं वो बहुत एवरेज लुकिंग क्यों होती हैं? आप लोग कैसे डिसाइड करते हैं कि कौन आपकी वाइफ हो सकती है और कौन आपकी सिर्फ गर्लफ्रेंड बन सकती है? और इस स्टोरी का जवाब जिस जो इंसान ने सोशल मीडिया पे दिया, उनका जवाब भी मैं आपको बताता हूँ। जवाब इस तरह से है। वो इंसान कहता है कि आप जैसा ही क्वेश्चंस और भी बहुत सारे खूबसूरत लड़कियों के दिमाग में हैं, तो मुझे एज अ प्रोफेशनल इन्वेस्टर आप सबकी सिचुएशन को एनालाइज करने दीजिए। वो इंसान ये कहता है कि मुझे आप सबकी सिचुएशन को एनालाइज करने दीजिए और मैं आपको ये बता दूँ कि मेरा एनुअल इनकम जो है वो $500,000 पर ईयर से बहुत ज्यादा है, जो आपकी रिक्वायरमेंट को मीट भी करता है। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं आपका जवाब देने के लिए एलिजिबल भी हूँ। एक बिजनेस पर्सन के पर्सपेक्टिव से अगर मैं आप बात करूँ तो मैं आपसे शादी कभी नहीं करना चाहूँगा। मेरी लाइफ में आपसे शादी करना मेरी लाइफ का सबसे बुरा डिसीजन हो सकता है। आप अपनी ब्यूटी को मेरे पैसों से एक्सचेंज करने की बात कर रहे हैं। So what exactly you trying to do is you are trying to exchange your beauty against my money. लेकिन यहाँ पे एक बड़ी समस्या है। समस्या यह है कि आपकी खूबसूरती तो वक्त के साथ ढल जाएगी, पर मेरा धन धीरे-धीरे और बढ़ता जाएगा। जितनी सिंसियरिटी से मैं अपना काम करता हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं यहाँ से बहुत आगे तक जाऊँगा। इसीलिए इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से मैं सोचूं तो मैं एक अप्रिशिएट करता हुआ एसेट हूँ और आप एक डेप्रिशिएटिंग एसेट हैं। इनफैक्ट अगर मैं तरीके से देखूँ तो आपकी ब्यूटी का घटने का जो रेशियो है वो एक एक्सपोनेंशियल रेशियो होने वाला है। मतलब हार्डली 10 साल के अंदर आप इस देश की खूबसूरत लड़कियों में शायद गिनती भी नहीं होगी आपकी।
So according to terms used in Wall Street, every trading has a position, और आपको डेट करना भी एक ट्रेडिंग पोजीशन है। अगर ट्रेड की वैल्यू ड्रॉप हो जाती है तो एज ए इन्वेस्टर उसे हम सेल कर देते हैं और उसे लॉन्ग टर्म के लिए रखना सही नहीं मानते। वही हिसाब किताब शादी का भी है। कोई भी एसेट जिसकी वैल्यू डिप्रिशिएट होती है उसे बेच देना चाहिए, यही हम मानते हैं। तो अगर मैं आपको बता दूँ तो मैं सिर्फ आपको डेट कर सकता हूँ, परंतु आपसे शादी तो मैं कभी नहीं करूँगा। और मैं अगर आपको एडवाइस दूँ तो अच्छा यह होगा कि आप खुद एक ऐसे इंसान बनने की कोशिश कर सकते हैं जिसकी सैलरी $500,000 से ज्यादा हो जाए। और अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो ट्रस्ट मी, आपका एक अमीर हस्बैंड पाने का सपना पूरा होने के चांसेस ज्यादा हो जाएँगे, राइट? बाय the way, सबसे पहले मैं पूछ लूँ, how was the story? क्या आपको लगा कि इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिला एज ए इन्वेस्टर ट्रेडर? हाँ जी, यहाँ पे मिस्टर विकास लिख रहे हैं कि Mukesh Ambani answer same question. नहीं नहीं, मुकेश अंबानी ने आंसर नहीं किया था, कुछ लोगों ने पुराने आर्टिकल को ही उठा के डाल दिया है। ये कहानी बहुत पुरानी है और स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग थी, मैंने इसीलिए इसको इंक्लूड किया आज के पीपीटी में। मैं चाहता था कि आप लोग नॉर्मल लाइफ से सीखिए कि कैसे एज ए इन्वेस्टर ट्रेडर आपको सोचना होता है और तब आपकी लाइफ डेफिनेटली चेंज होती है। अब हमारे में से ज्यादातर लोगों को अगर ये खूबसूरत लड़की बोलती कि मैं तैयार हूँ तो हम तो फटाफट रेडी होते, हम सोचते बस क्या करें कि ये लड़की की शादी हम ही से हो जाए। बट इन्वेस्टर ट्रेडर कैसे सोचता है ये आपने देखा। आइए इसकी कुछ लर्निंग देखते हैं, क्या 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 ऑब्जर्व किया हमने इस स्टोरी से, और इस स्टोरी से मैं मैच करता हूँ कि हम कहाँ फंस जाते हैं अपनी जिंदगी में। अभी अगर देखिए तो सबसे पहली चीज कि लड़की एक अनरियलिस्टिक गोल सेट करती है। कोई लड़की खूबसूरत है इसका मतलब है कि कोई भी बंदा जो पाँच सौ हजार डॉलर कमाता हो साल का, वो उससे शादी कर ले। ओ my God, ये क्या गोल था? और एग्जैक्टली हमारे यहाँ यही होता है, हमारे यहाँ एग्जैक्टली यही होता है कि हमारे जो ट्रेडर हैं, कोई कोई मेरे पास ट्रेडर आते हैं, बोलते हैं मेरे को महीने का पचास हजार तो चाहिए ही चाहिए सर, और मैं तो बना के रहूँगा। कुछ ऐसे आते हैं बोलते हैं सर मेरे को बीस परसेंट रिटर्न चाहिए महीने का। कोई लॉजिक ही नहीं है, वो कुछ भी एक्सपेक्ट करते हैं अपनी लाइफ से। उसके बाद दूसरी अगर आप एग्जाम्पल देखें कि आउटपुट फोकस्ड होती है वो लड़की। वो लड़की बस यही सोचती है कि मुझे तो ऐसा बंदा मिलना चाहिए। वो कभी ये नहीं सोचती कि क्या वो ऐसे बंदे को डिजर्व करती है, क्या वो ऐसे बंदे, ऐसा बंदा उसको क्यों मिले। एग्जैक्टली यही हमारे ट्रेडर के साथ होता है। हमारे ट्रेडर को रिटर्न चाहिए 20% पर मंथ, पचास हजार रुपए पर महीने चाहिए स्टॉक से, बट वो कभी ये नहीं ध्यान देते कि क्या मैं डिजर्व करता हूं। देखिए, ट्रेडिंग इन्वेस्टिंग एक जीरो सम गेम है, किसी का फायदा किसी का लॉस। आप ये बताइए कि आप अगर डिजर्व नहीं करते तो आपका ही फायदा क्यों हो? ये बात कोई नहीं सोचता कि क्या मैं डिजर्व करता हूं। अगर आप इस स्टोरी का तीसरा ऑब्जर्वेशन देखें तो इन्वेस्टर बात करता है अप्रिशिएटिंग एसेट में एंट्री की और डेप्रिशिएशन, डेप्रिशिएटिंग एसेट से निकलने की। और इसका एग्जैक्टली उल्टा हमारे यहां होता है, हमारे बहुत सारे ट्रेडर इन्वेस्टर के साथ होता है। हमारे ट्रेडर इन्वेस्टर क्या करते हैं, वो मतलब एक सक्सेसफुल ट्रेडर को स्टॉक को सिर्फ डेट करना चाहिए, ना कि शादी। वो स्टॉक के एक सक्सेसफुल इन्वेस्टर स्टॉक के साथ तब तक ही बना रहता है जब तक उनको उसमें खुशी मिलती रहती है, जब तक उनका उसमें अप्रिसिएशन मिलता रहता है। जैसे ही डिप्रिसिएशन हुआ वो निकल जाते हैं, वो उस स्टॉक से शादी करके नहीं बैठते। उनका एग्जिट एंड एंट्री हर कुछ प्लान्ड होता है। लेकिन अगर मैं आम ट्रेडर इन्वेस्टर की बात करूं तो क्या होता है, आम ट्रेडर इन्वेस्टर का पोर्टफोलियो देखिए, बहुत सारे आपको पोर्टफोलियो ऐसे दिखेंगे जिसमें आपको साफ-साफ दिखेगा, ऐसे स्टॉक का भरमार दिखेगा जो स्क्रिप्ट उन्होंने एज अ इंट्राडे के लिए खरीदा बेचने की सोची थी, लेकिन जैसा उन्होंने सोचा वैसा नहीं हुआ और वो अटक गए और फिर उनको वो होल्ड करना पड़ा, डिलीवरी लेनी पड़ी उस स्टॉक की। और ऐसे पोर्टफोलियो की संख्या भर भर के है। मतलब दूसरे शब्दों में अगर मैं कहूं तो ऐसे ट्रेडर इन्वेस्टर गए तो थे उस स्टॉक को डेट करने, बट अपनी बेवकूफियों की वजह से उस स्टॉक से शादी कर बैठे। बेवकूफियों से ज्यादा मैं इग्नोरेंस कहूंगा, वो बेवकूफ तो नहीं है, वो स्मार्ट है, बट इग्नोर कर गए वो उस चीज को। तो आप प्लीज डेट करना सीखिए, मैरी करना नहीं। चौथा अगर ऑब्जर्वेशन आप देखें तो इन्वेस्टर सिर्फ उसी बिजनेस में इन्वेस्ट करता है जिस बिजनेस की उसको समझ होती है। लेकिन हमारे यहां आम जो ट्रेडर इन्वेस्टर है उसको किसी भाई ने बोल दिया कि ये स्टॉक खरीद लो, किसी दोस्त ने बोल दिया कि हाँ ये बहुत अच्छा जाने वाला है, कहीं से टीवी पे किसी को सुन लिया, अब वो सही में जाएगा नहीं जाएगा क्या होगा उस बिजनेस की समझ नहीं है, बस डाल दिया।
ये अपना डाल दिया। ओके, और पांचवी जो ऑब्जर्वेशन मैं यहाँ से निकाल के ला पाया हूँ कि इन्वेस्टर जो होता है वो अपने इन्वेस्टिंग डिसीजन के टाइम पे हमेशा कहीं वो अपने इमोशंस को घुसने नहीं देता है, वो अपने इमोशंस को बिल्कुल बीच में नहीं आने देता। सक्सेसफुल ट्रेडर का अपना एक चेकलिस्ट होता है, जब तक उस लिस्ट के सारे पॉइंट्स से वो सेटिस्फाई नहीं हो जाते वो उस स्टॉक में कोई एंट्री लेते ही नहीं है। एंट्री लेने के बाद भी अगर उनसे उनको उनको कोई लगता है कि अगर उनसे कोई गलत फैसला हो गया तो इमीडिएट करेक्टिंग मेजर्स लेते हैं। वो वो एक्सेप्ट करते हैं कि you know they are not perfect, they are student, उनसे गलतियाँ हो गई हैं और उसको सही कैसे करना है उसके ऊपर काम करते हैं। ओवरऑल ये बात है कि सक्सेसफुल इन्वेस्टर को रैशनल डिसीजन लेना होता है, खासकर जब वो इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हो तो। और यही चीज सही होती है और यही लर्निंग है हमारी कि प्लीज कोई भी रैंडम गोल ना बनाएँ। stock market एक लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन के लिए है ये business, it's not for short term income generation. और यहाँ फिक्स किसी को कुछ नहीं पता क्या मिलता है, तो आप भी ऐसा फिक्स दिमाग में ना बिठा लें कि पचास हजार चाहिए, बीस परसेंट चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होता यहाँ पे। फोकस आउटकम पे ना करें। बिग आउटकम्स जो होते हैं वो सिर्फ एक बाय प्रोडक्ट होते हैं। कभी किसी ने आउटकम पे फोकस करके बड़ा पैसा नहीं बनाया है, इंस्टेड आप प्रोसेस पे फोकस करें। अगर आप प्रोसेस पे फोकस करेंगे तो धीरे-धीरे आपको आउटकम बड़ा मिलेगा ही मिलेगा, इसमें कोई शक नहीं है। अब एक सिंपल सी बात कहता हूँ, आपने कोई एक गोल बनाया दस सालों का। अब क्या होता है जब आप एक बड़ा गोल बनाते हैं तो बीच में बहुत सारे फ्रस्ट्रेटिंग मोमेंट आते हैं, बहुत सारे लॉस वाले मोमेंट आते हैं, तो उस समय क्या होगा, आप दुखी हुआ करेंगे। लेकिन अगर आप प्रोसेस पे ध्यान दे रहे हैं, मतलब आपका फोकस अपनी लर्निंग पे है कि मैं ज्यादा से ज्यादा लर्निंग सीख रहा हूँ, ज्यादा से ज्यादा स्ट्रेटजी पे वर्क कर रहा हूँ, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप इस बात से खुश रहेंगे कि ओ मेरी लर्निंग ग्रोथ हो रही है, और आप फ्रस्ट्रेट नहीं होंगे। तो प्लीज प्रोसेस पे फोकस करें। डिप्रीशिएटिंग पोजीशन से के साथ चिपक के ना बैठे। भारत में सबसे बड़ा पंगा है लॉस एवरेजिंग। लॉस एवरेज बहुत करते हैं लोग यहाँ पे, और लॉस एवरेज मैं बताऊँ अपने आप में एक गलत कॉन्सेप्ट है, ये नॉन एग्जिस्टिंग कॉन्सेप्ट है। ये जो लोग लॉस एवरेज करते हैं वो क्या सोचते हैं, वो कहते हैं कि लॉस अगर मैं नहीं करूँगा और आज नहीं तो कल वो स्टॉक ऊपर जाएगा और मैं जरूर कुछ ना कुछ पैसे बनाऊँगा। लेकिन आप ये बताइए, अगर आप लॉस नहीं लेंगे तो आप इस कॉन्सेप्ट को झुठला रहे हैं कि stock market में लॉस नहीं होता, मतलब होता है। मेरे कहने का मतलब है कि stock market में तो लॉस होता ही होता है, हर किसी को होता है। या तो आपको छोटा लॉस होगा या बड़ा लॉस होगा। तो आप छोटा लॉस लेने की कोशिश करें, बड़ा लॉस क्यों ले रहे हैं लॉस एवरेज करके?
करना ही है तो प्रॉफिट एवरेज करें। जब आप प्रॉफिट में हो तब जितने ज्यादा से ज्यादा पोजीशन बनाना है आपको बनाएँ, तब आपको कहीं कोई परेशानी नहीं होगी। गुड थिंग्स टेक टाइम, अच्छी चीजों में वक्त लगता है। अगर अच्छी चीजें जल्दी मिल जाती तो फिर उनकी वैल्यू ही खत्म हो जाती। गुड थिंग्स का मतलब क्या? वैल्यूएबल थिंग्स, और वैल्यूएबल थिंग्स में टाइम लगता है। और जब भी आप इन्वेस्टमेंट रिलेटेड डिसीजन ले रहे हैं तो रैशनल सोचिए। आपको कोई भी उठ के कुछ भी बोल देता है कि ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, ये स्टॉक आपको रातों रात अमीर बना देगा और आप वो करने लगते हैं, ऐसा मत कीजिए, ठीक है। रैशनल रहिए। जिस तरह से इन्वेस्टर रैशनल होके उस ब्यूटीफुल लड़की को जवाब देता है वैसा ही आप भी रहिए। और एक जो सबसे बड़ा लर्निंग इशू मुझे लग रहा है, यहाँ पे इनके तलाती जैसे लोग हैं जो मुझे बार-बार बोल रहे हैं कि मुझे स्ट्रेटजी बताइए और ये स्टॉक में कुछ और अच्छा होना चाहिए था, मैं उनको बता दूँ मेरे स्ट्रेटजी बताने से कुछ नहीं होगा, आपको डिजर्विंग बनना पड़ेगा। डिजर्विंग रहिए। बार बार you know please discuss rocking new investment strategy. NK Talati ji जाइए, 10-12 टेलीविजन चैनल आपका इंतजार कर रहे हैं, 20-25 ऑनलाइन पोर्टल भी आपका इंतजार कर रहे हैं जो आपको बहुत सारे रॉकिंग आइडिया देंगे हर सेकंड में। मेरे पास आपके लिए कोई रॉकिंग आइडिया नहीं है सर, मैं आपको पहले भी बोल चुका हूं, आप अपना वक्त बर्बाद करेंगे यहां पे। पहले डिजर्विंग बनने की कोशिश करें। और मैं ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहा हूं, मैं आपको छोटे मोटे फायदे दिखा के और बेवकूफ बनाने का काम करना पसंद नहीं करता मैं। एनीवे, अ, मैं आता हूं और ओवरऑल जो एक सबसे बड़ी सीख मिलती है मुझे दोनों स्टोरी से, देखिए जब charlie munger की लाइफ में प्रॉब्लम आया तो charlie munger ने अपने आप को डिजर्विंग बनाने की बात कही। जब ये लड़की इन्वेस्टर्स, इन्वेस्टर जब लड़की को उपाय देता है तो उसको भी यही बोलता है, उस खूबसूरत सी लड़की को न्यूयॉर्क में, कि आप खुद बड़े पैसे बनाने की कोशिश करें, आप खुद डिजर्विंग बने। तो डिजर्विंग कैसे बनेंगे? आज मैं आपको ये पाँच मंत्र कह लीजिए, ये पाँच लर्निंग कह लीजिए देने जा रहा हूँ। अगर ये पाँचों चीजों पे आपने काम कर लिया तो ऐसी कोई वजह नहीं है कि आप डिजर्विंग नहीं बनेंगे, ऐसी कोई वजह नहीं है कि आपकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा फाइनेंशियल, ऐसी कोई वजह नहीं है कि एक बार पैसा आया तो आपके पास हमेशा के लिए क्यों नहीं टिकेगा। जी मैं फिर से एक बार बता दूँ यहाँ पे कि ये वेबिनार मैं इसलिए कर रहा हूँ कि एक बार आपकी लाइफ में पैसा आए तो उसके बाद हमेशा रहे उसके लिए। मैं कोई छोटे मोटे प्रॉफिट की बात करने नहीं आऊं, वो मुझे पता भी नहीं है, मैं सच बता दूँ आपको, मुझे आता ही नहीं है वो चीज। तो अगर आप लाइफ में फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं, financial transformation चाहते हैं, so first thing you can do is use your intelligence. Yes, इंसान ही एक ऐसा क्रिएचर है जिसको अनलिमिटेड इंटेलिजेंस का वरदान मिला हुआ है।
जानवरों के पास, पक्षियों के पास भी थोड़ा बहुत इंटेलिजेंस होता है, बट इंसान के पास अनलिमिटेड होता है। इंसान चाह ले तो जितना ज्यादा अपना इंटेलिजेंस ग्रो कर सकता है करेगा। यस, ये पॉसिबल है। आप भी करें। आप खुद ही सोचें, शेर, बाघ, चीते, पक्षियाँ जैसे रहते थे पहले जंगलों में वैसे ही आज भी रह रहे हैं। उनकी लाइफ में कहीं कोई चेंज नहीं आया, लेकिन इंसान कहाँ से कहाँ बढ़ गया। आज हम डिजिटल वर्ल्ड में आ गए हैं, तो ये इंसान की इंटेलिजेंस, अनलिमिटेड इंटेलिजेंस का ही फल है। तो आपको भी अगर लाइफ में इसी तरह का कांस्टेंट ग्रोथ चाहिए तो इंटेलिजेंस लाना शुरू करें। Make your own philosophy. Philosophy का बहुत बड़ा रोल होता है लाइफ में। आपने देखा है अंडरवर्ल्ड डॉन और माफिया भी बहुत पैसे बनाते हैं। और क्यों बनाते हैं? Because पैसा, वेल्थ जो होता है वो कुछ वैल्यू सिस्टम पे जनरेट होता है। कुछ ना कुछ तो वैल्यू सिस्टम होगा जिसके बेसिस पे वेल्थ जनरेट होता है। और आपने सुना ही होगा, कहा जाता है अक्सर अंडरवर्ल्ड डॉन माफिया के बारे में कि बेईमानी का धंधा भी ईमानदारी से करते हैं। That is their philosophy. तो अपनी लाइफ के कुछ फिलोसफी क्रिएट कीजिए। कैरेक्टर, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कहा जाता है कि the test of a man is about his integrity. Across the globe, across the globe एक ग्लोब एक स्टडी है, जिस स्टडी के रिजल्ट ये बताते हैं कि पूरे वर्ल्ड में मोर देन 60% बिजनेसेस जो हैं वो फैमिली ओन्ड बिजनेसेस हैं। रघुकुल रीत सदा चली आई, जान जाए प्रभ वचन न जाई। तो इंसान की जो कैरेक्टर है, इंसान के जो वचन है, जो आप कई बार बोलते हैं ना कि वो इंसान यार उसका वचन तो मानना पड़ेगा, जो बोलता है वो करता है, और उस इंसान पे हर कोई ट्रस्ट करता है। तो होता क्या है, जब एक फैमिली एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर की फैमिली होती है तो उसका कैरेक्टर उसके नीचे जनरेशन में भी पास ऑन होता है और उसका फायदा उनको मिलता है, उनका एक गुडविल क्रिएट होता है मार्केट में। और मैं आपको बता दूँ, आपको पता है क्या, जो बहुत बड़े-बड़े बिजनेसमैन लोग हैं, जो फैमिली बिजनेसेस वाले लोग, बहुत सालों से आप ये देखेंगे, उनको पैसों के लिए हर बार बैंक या एनबीएफसी जैसे लोगों के पास नहीं जाना पड़ता। वो कई बार सिर्फ एक फोन उठा के कुछ लोगों को बोलते हैं कि मुझे पैसे चाहिए, उनके पास पैसे पहुँच जाते हैं। एक फोन कॉल पे पैसे आते हैं। वो because उनकी कैरेक्टर की वजह से, उनका गुडविल की वजह से, because they are known to stand for their words and trust me, money follows them if they are known for their words. That's true. चौथी चीज सोशल। यस, वेल्थ क्रिएशन का सोशल डायमेंशन भी होता है। देखिए, वेल्थ कभी भी आइसोलेशन में क्रिएट नहीं हो सकता। पैसा समाज से ही आता है और समाज में ही जाता है।
यस, आप बताइए ज्यादातर बड़े-बड़े बिजनेसमैन लोगों ने क्या किया है? सोसाइटी की कोई एक प्रॉब्लम उठाई, उसके ऊपर सर्विस दिया, उसके ऊपर प्रोडक्ट बनाया और उसको बेच दिया और पैसे बन गए। और यह भी सच है कि आप सिर्फ समाज से पैसे कमा नहीं सकते, आपको समाज को देना भी पड़ेगा, मतलब आपको चैरिटी वगैरह भी करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप समाज में देंगे नहीं तो समाज से घूम के पैसा वापस आपके पास या नए बिजनेसमैन के पास कैसा आएगा। तो सोशल होना बहुत जरूरी है। और यस, अगर ये चारों चीज आपके पास है, इंटेलिजेंस, फिलोसफी, कैरेक्टर, सोशल, तो उसके बाद आपके पास फाइनेंशियल एक्यूमेन भी होना जरूरी है। वो ग्रीन मनी जो हरे पत्तों की जो हम बात करते हैं, वो पैसा तभी बनता है जब आपका फाइनेंशियल एक्यूमेन भी अच्छा हो और टिकता है। फाइनेंशियल एक्यूमेन पैसा बनाने के साथ साथ वो पैसा टिकाने के लिए भी बहुत जरूरत है, इसलिए फाइनेंशियल एक्यूमेन तो होना जरूरी ही जरूरी है। देखिए, वेल्थ के चार, अ, मोड होते हैं, वो तभी आपको पता चल पाएगा जब आप फाइनेंशियली साउंड हो। Wealth identification, wealth creation, wealth management and wealth distribution, ये चार स्टेजेस ऑफ वेल्थ कहे जाते हैं। और ये आपको तभी समझ में आता है जब आप फाइनेंशियल एक्यूमेन ज्यादा से ज्यादा आपके पास आए। और मैं आपको बोलूं, अगर ये पांचों चीजें आपके पास आती हैं तो आपका financial transformation हंड्रेड परसेंट होना है, हंड्रेड परसेंट होना है, हंड्रेड परसेंट होना है, और यह आपके ऊपर डिपेंडेंट है। अपनी इंटेलिजेंस भी आप खुद बढ़ा सकते हैं। एजुकेशन आपके इंटेलिजेंस को एनहेंस करता है, बट वो गारंटी नहीं देता। आप अपना इंटेलिजेंस खुद बढ़ा सकते हैं, फिलोसफी खुद बढ़ा सकते हैं, अपने कैरेक्टर पे खुद काम कर सकते हैं, सोशल भी आप हो सकते हैं और फाइनेंशियल एक्यूमेन आप बढ़ा सकते हैं। और इसीलिए मैंने कहा आपका financial transformation होगा। अब अगर आप ये सोच रहे होंगे क्या कुछ ऐसे तरीके भी बता देंगे आप जिससे मैं इन चीजों के ऊपर काम कर सकूं, तो बिल्कुल बताता हूं। कुछ एक्टिविटीज, वैसे तो बहुत सारी एक्टिविटीज हो सकती हैं जिसके थ्रू आप वो पांचों चीज ला सकते हैं अपनी लाइफ में, आप डिजर्विंग बन सकते हैं, but here are few activities जो आपको डिजर्विंग बनने में मदद करेंगी। सबसे पहली चीज, अपने आप को लर्निंग मशीन बनाएं। जैसे आज आप अपना एक डेढ़ घंटा निकाल के यहाँ पे आए हैं मेरे साथ, संडे होने के बावजूद भी, उसी तरह आप ये कांस्टेंट प्रोसेस करते रहें। रीड करें ज्यादा से ज्यादा अच्छी अच्छी बुक्स। आजकल तो वीडियोस बहुत सारे अवेलेबल हैं, अगर आपको रीडिंग बहुत बोरिंग लगती हो तो वीडियोस सुन ले। आजकल तो ऑडियो बुक्स भी आ गए, ऑडियो बुक्स ले लें, बड़े-बड़े लोगों से शेयर कराएं और शेयर खुद भी करें, दूसरों को आप भी नॉलेज दें, तभी तो आपको भी कोई देगा। सेमिनार जाएं, वेबिनार जाएं, मीटअप्स जाएं। जैसे अगर आप देखें तो niftymillionaire में हमने भी शुरू किया है कि हम niftymillionaire में फ्री में बहुत सारे मीटअप कराते रहते हैं, जहां हम तीस, चालीस, पचास लोगों को एक साथ इकट्ठा करते हैं और आपस में उनका नॉलेज एक्सचेंज कराते हैं एक दूसरे के साथ, ताकि आपस में उनको ज्यादा से ज्यादा सीखने को मिले, वो अपनी प्रॉब्लम को एक पोर्टल पे, एज ए फ्रेंडली पोर्टल पे रख सकें और अपने आप को ग्रो कर सकें। तो ऐसे इवेंट्स का पार्ट करिए, ऐसे इवेंट्स में जाइए, सक्सेसफुल लोगों से रिश्ता बनाइए, ये बहुत जरूरी है। सक्सेसफुल लोग, अच्छे लोगों के साथ रहना शुरू कीजिए। जैसे लोगों के साथ आप रहना शुरू करें, धीरे-धीरे आप भी वैसे हो जाते हैं, ये बहुत बड़ा सत्य है। तो जरूर शुरू कीजिए।
कई बार लोग मुझसे पूछते हैं कि इतने सारे सक्सेसफुल लोग हैं, किसके साथ रहूँ? तो आप वैसे लोगों के साथ पहले रह, रह लीजिए जो लोग आपके फील्ड के हैं, जिस फील्ड में आप ग्रो करना चाहते हैं। चैरिटी, यस, चैरिटी जरूर कीजिए। बहुत लोग कितना भी छोटा पोर्शन आप दे सकते हैं समाज को। लास्ट स्लाइड पे आपने ये बात देखी कि समाज से ही पैसा आता है, समाज को ही पैसा जाता है। तो चैरिटी थोड़ा ही सही लेकिन जरूर कीजिए। कितने लोग मुझसे सवाल करते हैं कि भाई मेरी तो सैलरी ही बहुत कम है, मैं क्या करूँगा, मैं कैसे चैरिटी करूँगा? मैं कहता हूँ आपकी सैलरी क्या पूरे महीने की दस हजार रुपए है? अगर उस दस हजार में से मैं ये कहूँ कि आप पचास सौ रुपए किसी को नहीं दे सकते, दीजिए, देना शुरू कीजिए। आप कह रहा हूँ मैं, आपको मजा आ जाएगा। समझ गए आप? पचास सौ रुपए में आप एक इंसान के महीने में एक बार पेट भर सकते हैं, इतना भी काफी है शुरुआत करने के लिए। क्योंकि क्या है कि अगर आप अभी से नहीं देना शुरू करेंगे तो जब आप बड़े आदमी बनेंगे तो आपके ग्रीडी होने के चांसेस बहुत बढ़ जाएँगे। और अगर आप ग्रीडी हो गए तो आप समझिए कि मामला खराब हो गया, आपका पैसा लॉन्ग टर्म तक नहीं टिकेगा। Write your goal on a piece of paper. Yes, paper पे अपने गोल लिखिए। जब तक आपके गोल पेपर पे नहीं आएँगे तब तक उनके सच पूरा होने के चांसेस कम हो जाएँगे। ये बहुत बड़ा फैक्ट है, लोग इस चीज को समझते हैं नहीं। यहां कितने ऐसे लोग हैं जो पेपर पे अपना गोल लिख के बैठे हैं, मुझे बताइए। मैं सब लोगों से यह जवाब चाहूँगा जरूर। कितने ऐसे लोग हैं, मैं वेट कर रहा हूँ आपके जवाब का। कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने पेपर पे अपना गोल लिख रखा है, अपना लॉन्ग टर्म गोल, कि उनको लाइफ में उनके सपने क्या-क्या हैं, क्या-क्या अचीव करने हैं उनको। किसी ने लिखा है पेपर पे? मुझे जवाब तो किसी का नहीं मिल रहा है, इसका मतलब शायद किसी ने लिखा। देखिए, okay, mister Rajendra Kumar Dalal, mister Anil ने कहा कि मैं लिखा हूँ। I appreciate विकास जी की ऑनेस्टी कि उन्होंने कहा कि मैंने नहीं लिखा है। विराज ने कहा कि यस मैंने लिखा है। बहुत लोगों ने लिखा है, कुछ लोगों ने, अ, अखिलेश कहते हैं कि tried but never take it seriously. कोई बात नहीं, मैं आज आपको एक रिक्वेस्ट करूँगा, बाकी जितने लोग भी कह रहे हैं कि हाँ लिखा है, कई लोग कह रहे हैं नहीं लिखा है, आप आज ही एक रिक्वेस्ट करता हूँ, आज रात को बिस्तर पे जाने के पहले अपनी एक पर्सनल डायरी में जो आपके लॉन्ग टर्म गोल है वो प्लीज लिख लीजिए। Because ये पूरा वर्ल्ड का अगेन डेटा है कि पेपर पे लिखने के बाद गोल को पूरा करना ज्यादा पॉसिबल हो जाता है। अब क्यों होता है मैं आपको इसका रीजन बताता हूँ। जनरली क्या होता है, आप अपना गोल कब सेट करते हैं? अब मुझे जवाब देना थोड़ी देर के लिए बंद कीजिए सब लोग और मेरी बात को ध्यान से सुनिए।
आप देखिए, आप अपना गोल कब सेट करते हैं? आप अपना गोल तब सेट करते हैं जब आप कभी किसी मोटिवेटेड इंसान के साथ बैठे होते हैं, आप किसी बड़े सेमिनार में जाते हैं जहाँ आप मोटिवेटेड हो जाते हैं और वहाँ पे जाके आप बहुत खुश हो जाते हैं और वहाँ पे आप बहुत मोटिवेटेड होते हैं, आप अंदर से बहुत ही एनर्जी फील करते हैं और आप खुशी-खुशी एक गोल सेट करते हैं कि मैं भी ये काम करूँगा। ठीक है, अब एक लंबा टर्म गोल है, गोल है, लंबा गोल है आपका। अब गोल पे आप काम करना शुरू करते हैं, बट जैसा मैंने पहले भी कहा था, जब आप बड़े गोल के पीछे जाते हैं तो बीच में बहुत सारे फ्रस्ट्रेटिंग मोमेंट आते हैं। तो क्या होता है, जब वो फ्रस्ट्रेटिंग मोमेंट आते हैं तो आप फिर से अपने वो पेज उलट उलट के उन गोल को देखते हैं, और जब आप उस गोल को देखते हैं तो आपको कहीं ना कहीं फिर से वही पुरानी एनर्जी, वही पुराना माहौल, जब आप गोल लिखा था, जब आपके अंदर एक एनर्जी आई थी, जब आप बहुत मोटिवेटेड हुए थे और आपने लिखा था समवेयर, वो वापस से आपको याद आता है और वो आपको मोटिवेट करता है फिर से। उसी को हम बोलते हैं सेल्फ मोटिवेशन। सेल्फ मोटिवेशन का ये एक बहुत बड़ा रीजन होता है गोल लिखना पीस ऑफ पेपर पे। तो विकास जैसे लोग जिन्होंने यहाँ कहा था कि मैंने, और अखिलेश ने भी कहा था कि मैंने ध्यान नहीं दिया, ऐसे लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आज ही अपना गोल एक डायरी में, एक पीस ऑफ पेपर पे आज रात के सोने के पहले जरूर लिख डालें। शर्माएँ नहीं। अगर आप अपना गोल लिखेंगे नहीं, लोगों से बताएँगे नहीं, तो पूरा करना फिर बहुत ही मुश्किल होगा। आप कॉन्फिडेंस फील नहीं कर पाएँगे। जो भी आपके गोल हो बिंदास बताएँ। अचीव नहीं भी हुआ तो कोई बात नहीं, कुछ तो अचीव होगा। charlie munger को नहीं पता था कि वो दुनिया के 400 अमीर लोगों में कभी आ जाएँगे। वो भी एक ऐसा इंसान जो इतनी सारी उसकी लाइफ चली गई थी वो भी, लेकिन अचीव हुआ ना। तो मैं कहता हूँ financial transformation के बाद आप जो आपका गोल होगा आप उससे ज्यादा अचीव करेंगे अगर आप डिसिप्लिन में काम करेंगे तो। तो प्लीज आज ही आप लोग अपने गोल को लिख डालिए। एक्सरसाइज करें। बचपन में एक ऐड आता था मेरे, जो फिट है सो हिट है, और मैं उस लाइन को बहुत बड़ा सत्य मानता हूँ और ये है भी बहुत बड़ा सत्य। अगर आप अच्छे से ध्यान दें तो ज्यादातर सक्सेसफुल लोग अपने उम्र के दूसरे पड़ाव पे बहुत सक्सेसफुल हुए हैं। मतलब 45-50 के आसपास के एज में जाके वो बहुत सक्सेसफुल हुए हैं, और वो इसीलिए हो पाए because वो अपने आप को फिट रख पाए। अब अगर मैं एग्जाम्पल दूँ तो लेजेंडरी अमिताभ बच्चन जी अपने बुढ़ापे में जितना पैसा, जितना शोहरत, जितना नाम, जितना सोशल वर्क कर पा रहे हैं, उतना उन्होंने जवानी में नहीं किया। वो इसलिए because वो अपने आप को फिट रख रहे हैं, नहीं तो उनकी उम्र में तो कितने लोग सब कुछ छोड़ देते हैं।
Save and invest, yes, saving सबसे पहले तो बहुत जरूरी है। जो ज्यादा सेव करता है उसके रिच बनने के चांसेस ऑब्वियसली बढ़ जाते हैं। और उसके बाद स्मार्टली इन्वेस्ट करें। ये वर्ड यहाँ छूट गया है, सेव एंड इन्वेस्ट। मैं कहूँगा save and invest smartly. Smart investment भी बहुत जरूरी होता है। स्मार्ट इन्वेस्टमेंट कैसे करेंगे, क्या करेंगे, क्या होता है, ये चीजों के ऊपर मैंने बहुत बार वेबिनार लिया है। आप हमारे यूट्यूब चैनल पे वो वेबिनार देख के अपना नॉलेज बढ़ा सकते हैं, अपना इंटेलिजेंस लेवल उस लेवल पे बढ़ा सकते हैं। और last and very important thing मैं जो कहूँगा, practice good things and believe in karma. देखिए, बहुत पहले बात है, आज से मुझे लगता है 10-12 साल पहले की बात है, जब कर्मा को एक इंडियन फिलोसफी नाम देके बहुत लोग इग्नोर करते थे कि अरे इंडिया में तो ऐसे ही लोग बात करते हैं कर्मा की। बट अब, अब तो पूरे वर्ल्ड में कर्मा की बात चल रही है। अमेरिका, यूरोप, हर जगह जिनको हम बिजनेस ओरिएंटेड प्लेसेस कहते हैं, वो लोग भी कर्मा की फिलोसफी पे बात करते हैं। Steve Jobs, Mark Zuckerberg, everyone is talking about karma. तो कर्मा तो होता है साहब, और ये आपको मदद करता है, बिल्कुल मदद करता है। अच्छे कर्म करते रहें, लोगों की हेल्प करें, किसी से जले नहीं, किसी का लूटने की कोशिश ना करें, जितना ज्यादा हो लोगों की हेल्प करें, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी लाइफ में ऐसे करने वाले लोग नहीं आएँगे। मैं आपको एक आज एक छोटी सी एक्टिविटी बताता हूँ, आप लोग एक करके देखिए, मैंने खुद किया है और मेरी लाइफ में उसका बहुत बड़ा मोटिवेशनल रोल रहा, इसलिए मैं आपको भी बता रहा हूँ। कभी-कभी जब आप कहीं जा रहे हो, रास्ते पे कभी आप किसी अगर भिखारी को बैठे देखते हो, चुपचाप अपनी जेब से 50-100 रुपए निकाल के उस भिखारी को इतना पैसा दे दीजिए कि वो एक टाइम का खाना खा पाए। और उसके बाद पता है क्या होगा आपको, जब आप जहाँ जा रहे थे वहाँ पहुँचेंगे, आपको एक बड़ा, बड़ी अजीब सी खुशी मिलेगी, बहुत मजा आएगा आपको। आपको ऐसा फील होगा कि ओ वाओ, क्या कर दिया आज मैंने, बहुत खुशी मिलेगी। और पता है क्या, ये मेरा अपना मानना है और मैं इस चीज को प्रूव करके दिखाऊँगा एक टाइम में, आने वाले वक्त में, आगे फ्यूचर में, कि अगर आप इस तरह से लोगों की मदद करते हैं बिना सोचे समझे कि उससे मुझे क्या मिलने वाला है, तो एक दिन आपकी लाइफ में भी कोई एक बहुत बड़ा ऐसा इंसान आएगा, पैसे वाला इंसान, सक्सेसफुल इंसान, जो आपको भी ऐसे ही कुछ दे के चला जाएगा जिससे आपकी लाइफ अचानक से बदल उठेगी। लेकिन उसके लिए आपको गुड थिंग्स करते रहना है और फिर कर्मा आपको, कर्मा will pay off. तो प्लीज करते रहिए। ये कुछ एक्ट थे जो मैंने आपको बताया जो आप करके अपने financial transformation, लेकिन मैं कुछ ऐसे भी एक्ट बता दूँ जो आप कभी ना करें। जी, करने को तो आपको बहुत लोग बता देते हैं, बट कभी ना करने वाली चीजें जानना जरूरी है। शॉर्ट टर्म गोल ना बनाएँ। पहले भी हम इसके ऊपर बहुत डिस्कस कर चुके हैं कि गुड थिंग्स टेक टाइम। तो शॉर्ट टर्म गोल ना बनाएँ, लॉन्ग टर्म गोल बनाएँ। रिस्क से दूर ना भागें। रिस्क नहीं लेंगे तो फिर रिवॉर्ड क्यों मिले आपको, आप ये बताइए। रिवा-, रिवॉर्ड उस बंदे को मिलना चाहिए जिसने रिस्क लिया, आपको क्यों मिले?
कभी अपना पेशेंस लूज ना करिए, डिसिप्लिन बनाए रखिए, तो आप देखिए कैसे लाइफ बदलती है। Because अगर आपने डिसिप्लिन खो दिया तो फिर आप कंसिस्टेंट रह ही नहीं पाए, और जो कंसिस्टेंट रहेगा उसी को तो मिलेगा कुछ फल। इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन में ना फंसे, आईफोन के चक्कर में भी ना फंसे, पहले अपना पूरा इन्वेस्टमेंट कर लें तब आईफोन जैसी लग्जरी चीजों के ऊपर खर्च करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अभी ना करें, पहले इन्वेस्टमेंट करें जम के। दूसरों की सक्सेस को देख के परेशान मत हो। हो सकता है उन्होंने अपने लक के ऊपर बहुत पहले से काम किया हो और आपने ना किया हो, इसीलिए उनको ज्यादा सक्सेस मिली है। तो आप उनकी सक्सेस देख के परेशान ना हो, खुश हो दूसरों की सक्सेस पे, और वो भी आपकी सक्सेस पे कल होके खुश होंगे। आउटकम पे फोकस बिल्कुल ना करें, फोकस करना है तो सिर्फ और सिर्फ प्रोसेस पे फोकस करें, because अगर आप आउटकम पे फोकस करेंगे तो आप बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेशन झेलना पड़ सकता है। और ये लाइन तो गीता से भी आती है, मैं पूरा श्लोक नहीं पढ़ूंगा, बस एक लाइन पढ़ूंगा, आप सबने सुन रखा होगा, कर्मण्ये वाधिकारस्ते मा फलेषु पद कदाचन। तो ये श्लोक है, ये यही तो बताता है कि कर्म पे ध्यान दीजिए, फल की चिंता मत कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे लगता है आज के टाइम में मुझे बताने की जरूरत है वो ये है कि प्लीज अपने प्रायोरिटीज को टाल मटोल ना करें, उसको टाले नहीं, कल करूंगा, परसों करूंगा, अच्छा एक महीने के बाद करूंगा, दो महीने के बाद करूंगा, ऐसा मत करें। आप अंदर से डिसीजन लें कि मुझे करना है। अभी देखिए आप सब मिडिल क्लास लोग यहां पे क्यों आए हैं, आप लोग मेरी भाषण, मेरी बातें सुनने क्यों आए हैं? क्योंकि आपको भी अपना financial transformation करना है। यानी आपकी लाइफ का सबसे बड़ा गोल है financial transformation करना। तो जो सबसे बड़ी चीज है आपके लाइफ की, सबसे बड़ा ड्रीम है, उस पे काम करने में देरी क्यों करना है? देखिए एक बुक मैंने पढ़ी थी, ईट that frog. ये बुक लिखी गई है ब्रायन ट्रेसी के द्वारा, बहुत अच्छी बुक है, आपको भी मौका मिले तो जरूर पढ़ें। इस बुक में जैसा नाम है वैसा ही ब्रायन ट्रेसी बोलते हैं कि अगर खाने बैठिए, थाली, जब पूरी थाली आपके सामने खाना बैठे हैं तो सबसे पहले फ्रॉग खाइए। वो ऐसा इसलिए कहते हैं कि उनका कहना यह है कि जो सबसे टफ काम है वो पहले कीजिए, क्योंकि आपको लाइफ में कुछ बड़ा अचीव करना है तो पहले टफ वाला काम। अब फ्रॉग को खाना तो मुश्किल है, तो सबसे टफ वाला काम कीजिए। तो मैं मानता हूं financial transformation थोड़ा मुश्किल चीज है, बट कोई बात नहीं है, उसको पहले खत्म करने की कोशिश कीजिए, उसके ऊपर पहले काम कीजिए और देखिए आपकी लाइफ कैसे बदलती है। तो don't procrastinate, ये करके आपको कोई फायदा नहीं मिलेगा। और अगर आपके दिमाग में ये क्वेश्चन घूम रहा है कि मैं कैसे डिसाइड करूं क्या करूं क्या ना करूं, क्योंकि ऐस, मैंने तो सारे एक्टिविटीज मैंने यहाँ बताए नहीं है, मैंने कुछ एक्टिविटी बताए जो आप कर रहे हैं, मैंने कुछ एक्टिविटी बताए, बताए हैं यहाँ पे जो आप ना करें। तो आप कैसे डिसाइड करें कि क्या करें क्या ना करें आगे जाके, जो मैंने यहाँ लिस्ट नहीं किए हैं, तो उसमें भी मैं आपकी मदद कर देता हूँ। सीधी सी बात है, जो चीज आप कंट्रोल कर सकते हैं वो करें, जो आप नहीं कर सकते वो नहीं करें। जैसे कि एग्जाम्पल, अगर आप charlie munger को देखें, charlie munger की लाइफ में क्या वो अपने सर्कमस्टांसेस को कंट्रोल कर सकते थे? नहीं, बट वो अपने आप को कंट्रोल कर सकते थे, अपने इमोशंस को कर सकते थे, और उन्होंने वही किया। तो सेम यहां मार्केट में अगर मैं बोलूं तो सब लोग प्रॉफिट को कंट्रोल करने में लगे हुए हैं। प्रॉफिट आप कंट्रोल नहीं कर सकते, ये एक बहुत बड़ा सत्य है। मार्केट के दो ही सत्य है अगर मैं कह दूं तो, एक तो लॉसेस होता है और दूसरा प्रॉफिट आप कंट्रोल नहीं कर सकते। लेकिन सारी दुनिया प्रॉफिट कंट्रोल करने में लगी हुई है। मैं तो 20% बना लूंगा, मैं 5% बना लूंगा, मैं 2% बना लूंगा। अरे आप पूरे साल में 2% भी कंट्रोल नहीं कर सकते, you never know कि होगा कि नहीं होगा। दुनिया के बड़े-बड़े वेल्थ मैनेजर कई साल लॉस में भी बैठे हैं, अपने सक्सेसफुल टाइम में भी लॉस में बैठे हैं। हाँ, आप क्या कंट्रोल कर सकते हैं? आप लॉसेस कंट्रोल कर सकते हैं। आप अगर पहले से रिस्क मैनेज करें कि मैं इतना ही रिस्क लगा लेके चलूंगा, 2%, 3%, 5%, 7%, व्हाटएवर आपकी रिस्क कैपेबिलिटी, तो आप वो जरूर कंट्रोल कर सकते हैं। बहुत लोग लॉस एवरेज करते रहते हैं, स्टॉप लॉस नहीं लगाते। आप स्टॉप लॉस लगा के काम करिए। कई बार ऐसा होता है, खासकर जैसे डीमोनेटाइजेशन हो गया, ट्रंप इलेक्शन विन हो गया, उसके बाद कई लोग परेशान हो गए, ओ no market is doing this, market is doing that, अरे मार्केट तो गिर गया, अरे रे मेरा पैसा। आप ये बताएं, क्या आप मार्केट को, क्या आप सर्कमस्टांसेस को कंट्रोल कर सकते हैं? नो। आप ट्रंप इलेक्शन का कुछ नहीं कर सकते थे, आप डीमोनेटाइजेशन कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आप क्या कर सकते हैं? ऐसी हालत में आप शांत बैठ सकते हैं। मत करिए ना ऐसी हालत में ट्रेड, शांत बैठिए बाहर। सचिन तेंदुलकर ने 49,000 के आसपास गेंदें खेली हैं, हर गेंदे में चौवा छक्का नहीं लगाया उन्होंने। उन्होंने सिर्फ हार्डली मुझे लगता है 4 से 5,000 गेंदों में मेनली शॉट्स खेले हैं, जिसके कारण उनके इतने रन बने हैं। समझे? तो इसीलिए आप इस बात को समझें कि आप अपने इमोशंस को कंट्रोल करें, ना कि मार्केट कैसा कर रहा है उसके ऊपर ध्यान दें। कई बार मैं देखता हूं लोग कहते हैं कि अरे यार मेरा एडवाइजर अच्छा नहीं है, मुझे अच्छे अच्छे, अ, स्टॉक नहीं देता, अच्छे से स्क्रिप्ट नहीं देता, पता नहीं वो इतना ज्ञानी नहीं है, वो इतना समझदार नहीं है। आप ये बताइए, आप अपने एडवाइजर से क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो पढ़े, वो अपने आप को ज्ञानी बनाए और वो आपको एडवाइस दे?
मैं यहाँ आपको कुछ अगर सिखाने आया या कुछ आपके साथ शेयर करने आया हूँ आज इस वेबिनार में, तो आप मुझे कहते हैं इसलिए नहीं आया, ये मुझे पसंद है इसलिए आया मैं। या आप मुझ पे दबाव नहीं डाल सकते एक लेवल के बाद कि हाँ जी मैं क्या सीखूं और क्या आपको सिखाऊं, लेकिन आप अपने नॉलेज और अपने मैच्योरिटी को जरूर बढ़ा सकते हैं, तो उस पे काम कीजिए। सिमिलरली आज के वक्त में मेरे पास जितने भी कॉल आते हैं, इनफैक्ट niftymillionaire के पास लगभग डेली के मुझे लगता है सौ कॉल के आसपास आ जाते हैं, कभी-कभी बहुत ज्यादा आते हैं तो। और सौ कॉलों में सबसे ज्यादा शिकायत लोगों की यही होती है कि उस एडवाइजर ने मुझे लॉस करा दिया, उसने मुझे लॉस करा दिया, उसने मुझे बेवकूफ बना दिया, उसने मुझे धोखा दिया, उसने मुझे चीट कर दिया। आप ये बताइए, आप अपने थॉट प्रोसेस को रैशनल क्यों नहीं करते? आप अपने थॉट प्रोसेस को रैशनल कीजिए, अपने थॉट प्रोसेस को और बढ़ाइए। अब मैं देखता हूँ मार्केट में सारे आज मोर देन 2500 जो कंपनियाँ हैं भारत की, वो लोगों को फ्री ट्रायल दे रही हैं और लोग खुशी-खुशी फ्री ट्रायल लेके खुश होते हैं और उनको बहुत मजा आता है कि मैंने फ्री ट्रायल ले लिया। आप जितने भी लोग यहाँ बैठे हुए हैं, आप में से जितने लोगों ने फ्री ट्रायल लिया है अपने लाइफ में, बताइए आपका फ्री ट्रायल क्या आपकी लाइफ में काम कर पाया? प्लीज मुझे आंसर दीजिए यहाँ पे, क्या आपका फ्री ट्रायल आपकी लाइफ में काम कर पाया? कर ही नहीं सकता, कर ही नहीं सकता। फ्री ट्रायल का कोई लॉजिक ही नहीं है इस मार्केट में। इस मार्केट में जो घटना एक बार होती है वो दोबारा रिपीट नहीं होती है। तो जो ट्रेड आपको कोई बंदा आज देगा वो दोबारा वैसा कुछ होना ही नहीं है, तो क्या मतलब है उस ट्रायल का? और फिर भी हर बंदा फ्री के पीछे भाग रहा है कि मुझे फ्री में दे दो भैया, फ्री दे दो, दे दो, क्या मतलब है? और उसके बाद आप गाली दे रहे हैं, आप गुस्सा हो रहे हैं उस एडवाइजर के ऊपर, किस खुशी में? इग्नोरेंस आपने की है, बेवकूफियाँ आपने की है, और आप एडवाइजर, मैं कहता हूँ एडवाइजर ने गलत किया आपके साथ, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन उसको ऐसा करने का मौका दे कौन रहा है? आप दे रहे हैं। तो प्लीज ऐसी चीजें ना करें, आप अपने ऊपर काम करना शुरू करें, ना कि एडवाइजर को ऊपर को जाके कुछ भी बोलते रहें। और बोलें, आप बोलेंगे लेकिन कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि आप एडवाइजर को अच्छा और बुरा नहीं बना सकते जी, लेकिन आप अपने आप के ऊपर जरूर काम कर सकते हैं। एक जन ने यहाँ लिखा है, मिस्टर दलाल ने, कि इंडियन कल्चर फ्री, इंडिया में छोड़िए पूरी दुनिया में कहीं कोई फ्री नहीं मिलता। आप सिर्फ इंडिया को क्यों ब्लेम कर रहे हैं? इंडिया में तो फिर भी पुराने जमाने में संत महात्मा खाने पीने की चीजें फ्री में लोगों को देते थे, पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलता। और जो आपको फ्री देता है वो बाद में आपसे बड़ा वसूलता है।
तो ये सब बातें बिल्कुल बेबुनियाद हैं। आप किसी और को कंट्रोल ना करें। ओवरऑल मैं कहना यह चाह रहा था, आप अपने आप को कंट्रोल करें। यस, कई बार मैंने देखा है कई लोग कॉल करते हैं, you know, आपको कई बार आपका एनालिस्ट और एडवाइजर कॉल करता है, कहता है मैं आपको गारंटी रिटर्न दे रहा हूं पचास परसेंट, मेरा एक्यूरेसी रेट अस्सी नब्बे परसेंट है। अरे आप खुद अपना तो दिमाग लगाइए कि क्या अस्सी नब्बे परसेंट पॉसिबल है क्या? दुनिया के जो सबसे सक्सेसफुल इन्वेस्टर ट्रेडर हैं उनका एक्यूरेसी पचास परसेंट होता है एवरेज, तो हम तो उनके सामने बहुत कम है, तो हमारा एक्यूरेसी तो ट्वेंटी थर्टी परसेंट ही होगा। तो कैसे आप एक्यूरेसी अस्सी नब्बे परसेंट एक्यूरेसी को सत्य मान लेते हैं? अच्छा, जो लोग सक्सेसफुल हैं, जो बहुत बड़े हो गए, जिन्होंने बहुत पैसा बना लिया दुनिया भर में, वो लोग बोल रहे हैं कि मेरी एक्यूरेसी पचास परसेंट है, आप उसको नहीं मान रहे हैं। बट जो सक्सेसफुल नहीं है वो बोल रहे हैं एटी नाइंटी परसेंट, उसको आप मान रहे हैं। अब आप खुद तो देखिए आपका लॉजिक कहां जा रहा है। तो अगर इस टाइप की इररेशनल लॉजिक आप लेंगे तो क्या फायदा होगा आपको? तो प्लीज ऐसी चीजों पे ध्यान देना बंद कर दीजिए। तो आपको लाइफ में धीरे-धीरे आप फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस वर्ल्ड बन जाएंगे। राजेंद्र दलाल जी फिर से लिखते हैं कि वर्ल्ड वाइड फोर्टी परसेंट एवरेज है। जी, मैं वही कहना चाह रहा हूं कि क्यों, और हमारे यहां अस्सी नब्बे परसेंट लोग देते हैं, लोग बोलते हैं गारंटी रिटर्न दूंगा, और आप लोग गारंटी रिटर्न किसको पता है? अगर मुझे गारंटी रिटर्न पता होगा तो मैं दूसरों के लिए क्यों ट्रेड करूंगा और उसको कराऊंगा? तो इसलिए अब इन चीजों से प्लीज बाहर निकलिए। आप यहां मेरे साथ बैठे हैं, आप प्लीज बाहर निकलिए, इन चीजों से बाहर निकलिए और आप छोटे-छोटे प्रॉफिट पे ध्यान देना बंद कीजिए। मैं कह रहा हूं अपनी financial transformation के ऊपर बढ़िए, और financial transformation जरूर होगा आपका। मैंने पांच चीजें आपसे डिस्कस की हैं, और इंटेलिजेंस, फिलॉसफी, कैरेक्टर, सोशल और फाइनेंशियल एक्यूमेन, इन चीजों के ऊपर काम करिए और आपको लाइफ में देखिए कैसे आपका ट्रांसफॉर्मेशन होता है। और एक वक्त आएगा जब आपका पैसा खत्म ही नहीं होगा। ठीक है, thank you so much everyone. यहां पे जितने भी लोग आए हैं थैंक यू सो मच। मेरा सेशन खत्म होता है। मैं लास्ट में सेशन खत्म करने के पहले एक ही चीज फिर से कहूंगा कि do good things and believe in your karma. अच्छे काम करिए, ट्रांसफॉर्मेशन पे ध्यान दीजिए, छोटे-छोटे गोल के पीछे मत भागिए, ये टिप्स देने वालों के पीछे, ये छोटे-छोटे रिकमेंडेशन वालों के पीछे मत जाइए जो आपको गारंटी रिटर्न की बात करते हैं, जो आपको एक्यूरेसी की बात करते हैं अस्सी नब्बे परसेंट, जो आपको फ्री ट्रायल के थ्रू बेवकूफ बनाते हैं, ऐसे लोगों से बचिए, कोई जरूरत नहीं है। और अब एक सिंपल सी बात बता दूँ मैं आपको, आज आप जितने भी लोग यहाँ बैठे हैं, आप मेरे इस सेशन से क्या लेके जाएँगे क्या लेके नहीं जाएँगे, ये मैं कंट्रोल कभी नहीं कर सकता सर, और मुझे उस पर दुखी भी नहीं होना चाहिए, मैं इस चीज को इमोशनल भी नहीं होऊँगा। आप यहाँ मान लो 200-250 लोग जो भी बैठे हों, अगर आप में से एक बंदा भी अगर यहाँ से मेरे से कुछ अच्छी चीजें लेके नहीं गया तो मेरा कंट्रोल नहीं है आपको सही करना और नहीं, वो मैं कभी नहीं कर पाऊँगा। मेरा कंट्रोल क्या है कि मैं इस चीज को भूलूं और नए लोग जो मेरा इंतजार कर रहे हैं, जो मेरे से कुछ सीख सकते हैं, मैं उनको ऊपर काम करूँ, क्योंकि मेरा तो लाइफ का गोल ही है दूसरों को फाइनेंशियली मोटिवेट करना, फाइनेंशियल सही रास्ते पे जाना। तो आपको मैं कंट्रोल कभी नहीं कर सकता, आप इस चीज को माने ना माने, इसको पर काम करें ना करें, लेकिन मैं अपने आप को कंट्रोल कर सकता हूँ। तो इसीलिए मैं आपको कहूँगा कि अपने आप पे कंट्रोल करें, अपनी चीजों को बढ़ाएँ, चार्ली की तरह ज्यादा से ज्यादा पढ़ें। मैंने यहाँ पे दो बुक्स का रिकमेंड किया था, charlie munger ने एक बुक सजेस्ट की है, विक्टर फ्रैंकल एक राइटर हैं, उनकी बुक है मैन्स सर्च फॉर मीनिंग, वो आप पढ़ें। और एक बुक है ब्रायन ट्रेसी की ईट दैट फ्रॉग, ये दो बुक मैंने नाम लिया था, एक दो लोग बीच में पूछ रहे थे वो बुक कौन कौन से, तो मैंने बता दिया आपको। बाकी डू गुड थिंग्स, मुझे भी लगता है कि मैं आज एक अच्छा काम कर रहा हूँ और फ्यूचर में मेरी लाइफ जरूर बदलेगी, एंड बदलेगी तो बदलेगी। वैसे ही आप लोग से भी कहूँगा कि अच्छे कर्म करते रहिए और सोसाइटी को देते रहिए छोटे मोटे दान। Thank you जी। आते हैं क्वेश्चन आंसर सेशन पे। क्वेश्चन आंसर सेशन पे मैं आऊँगा और मैं चाहूँगा कि आप लोग अपने अपने क्वेश्चंस यहाँ देना शुरू करें और मैं कोशिश करूँगा कि मैं सबको जवाब दूँ। क्वेश्चंस को प्लीज financial transformation से रेस्ट्रिक्टेड रखें। मुझसे छोटी छोटी चीजें प्लीज, मैं छोटी बोलने का मतलब है, मैं माफ करिए, मुझसे ये दो तीन टिप्स ना पूछा करें। मैं आपको थोड़े टाइम के लिए स्ट्रांग नहीं करना चाहता हूँ। मेरा सपना है आप एम्पावर बने, आप financial transformation आपका आए, आप इंटेलिजेंट बने, आपका अपना कैरेक्टर हो, आपका अपनी एंट्रिटी हो, आपकी अपनी फिलॉसफी हो, तो आपको अभिषेक रमन की जरूरत नहीं पड़ेगी। दया जी, हिंदी में भी ये बुक जरूर अवेलेबल होंगे, आप चेक कर लें ऑनलाइन। और जरूर हिंदी, मैं थोड़ा हिंदी बुक्स नहीं पढ़ पाता हूँ, इसलिए शायद मैं सही इंसान नहीं हूँ आपके नॉलेज देने के लिए, बट इन बुक का भी अनुवाद कहीं ना कहीं आपको हिंदी में मिल जाएगा, तो आप जरूर वो ढूंढ सकते हैं।
गुरु जी पूछ रहे हैं कि what you exactly do in niftymillionaire. Sir हम आपको वेल्थ क्रिएशन में मदद करते हैं, हम आपको, अ, फ्री एजुकेशन के थ्रू एम्पावर करने की कोशिश करते हैं ताकि लॉन्ग टर्म में आप बड़ा वेल्थ बनाएँ और वो वेल्थ आपका एग्जिस्ट करे आपके साथ हमेशा के हमेशा के लिए आपकी लाइफ बदले। बाकी आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन लेना हो तो सामने स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा है, एक बार वहाँ पे कॉल कर लें, आप वहाँ सारे डिटेल हमारे यहाँ के लोग आपको जरूर बता देंगे। बुक नेम लोग अभी भी पूछ रहे हैं, मैं एक बार फिर से बता दूँ, एक बुक है उसका नाम है man's search for meaning. Man आदमी वाला man, man's search for meaning. Yes Sujeet मैं बता रहा हूँ, मैन्स सर्च फॉर मीनिंग वो बुक लिखी गई है विक्टर फ्रैंकल के द्वारा। और जो दूसरी बुक है उसका नाम है ईट दैट फ्रॉग, वो लिखी गई है ब्रायन ट्रेसी के द्वारा। आप अभी के अभी गूगल में चेक कर लेंगे तो आपको बुक मिल भी जाएँगे। अरे सुजीत फिर से बुक नेम पूछ रहे हैं, आपको अभी पता नहीं चला? अगर अभी भी पता नहीं चला सुजीत तो एक काम कीजिए, वो जो नंबर लिखे हैं ना वहाँ पे आप फोन करके पूछ लीजिए, हम आपको बता देंगे। अमित भी वापस पूछ रहे हैं बुक का नाम, man search for meaning. Yes Vijay ने लिखा है, देखिए मिस्टर विजय ने यहाँ पे लिखा है बुक का नाम man search for meaning book का नाम है, और दूसरी बुक का नाम है eat that frog. Man search for meaning लिखी गई है विक्टर फ्रैंकल के द्वारा, ईट दैट फ्रॉग लिखी गई है ब्रायन ट्रेसी के द्वारा। राजेश कहते हैं if I join Nifty में can I get financial transform? मैं ये नहीं बता सकता राजेश जी, अगर आप डिसिप्लिन फॉलो नहीं करेंगे तो मैं भी कुछ नहीं कर पाऊँगा आपके लिए। तो आपको डिसिप्लिन तो फॉलो niftymillionaire के साथ भी करना पड़ेगा। हाँ ये अलग बात है कि हम वही काम कर रहे हैं तो आप एग्जैक्टली वही काम करेंगे, क्योंकि हमारा पूरा फोकस ही है financial transformation. हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन आपको भी अपना साथ तो देना पड़ेगा, आपको अपना रोल तो प्ले करना पड़ेगा। गुरु जी कहते हैं कि do you provide any kind of training? Training होती है गुरु हमारे यहाँ, उसके लिए आप फोन करके डिटेल में आप पूछ लें, वो नंबर लिख लें, या हमारी वेबसाइट पर भी आपको हमारा नंबर हमेशा मिल जाएगा। राजेंद्र दलाल जी ने सही बात कही, गारंटी कोई नहीं देगा। मैं तो बिल्कुल नहीं दूँगा, मेरा काम नहीं है कि मैं आपको छोटी-छोटी गारंटी देके बेवकूफ बनाता चलूं सर। विराज कहते हैं love your seminar, thank you so much Viraj. मैं एक दुआ करूँगा कि 2017 आप लोगों की लाइफ का एक बहुत अच्छा साल बने, ग्रेट ईयर होना चाहिए। हाँ, प्रकाश ने पूछा your old videos are available. Yes, हमारे यूट्यूब चैनल पे देखिए, आपको करना यह है कि यूट्यूब पे जाना है, वहाँ डालना है niftymillionaire, नाम डालना है हमारा। अगर niftymillionaire के स्पेलिंग आपको शायद गलत लिख रहे हो तो सामने दिख रहा होगा आपको स्क्रीन पे niftymillionaire, ये नाम डालेंगे तो वहाँ सारे वीडियोस आ जाएँगे। हमारे कुछ 80-90 वीडियोस हैं जहाँ हमने बहुत सारी चीजों को सिखाने की कोशिश की गई है, वो आप देखें। सुजीत कहते हैं invest in mutual fund but how to go in stock intraday और 1 मंथ होल्डिंग। सुजीत क्या कर रहे हैं आप?
यहां मैंने अभी अभी बात की है कि लॉन्ग टर्म में काम करें, वन मंथ इंट्राडे ना करें। क्यों कर रहे हैं आप? क्या आपको पैसे गंवाने का इतना शौक है? पहले सर लॉन्ग टर्म में काम करके बड़ा पैसा बना ले, फिर बनाते रहे इंट्राडे। मैं आपको मना नहीं कर रहा हूं, अगर आपको करना ही है, करना है तो। आप होप सुजीत जी मेरी बात समझ गए हों। राजेश जी कह रहे हैं कि I am ready to follow, तो राजेश जी आप बिल्कुल niftymillionaire ज्वाइन कर सकते हैं, उसके लिए नंबर लिखा है सर, आप उस पर कॉल कर लीजिए। प्रमोद जी कह रहे हैं I join for the first time and got valuable things I received. Thank you so much Pramod ji. कोशिश मेरी यही रहती है कि मैं जितना ज्यादा वैल्यू आप लोग के लिए लेके आ सकूं। दया जी कहते हैं ट्रेडिंग में स्ट्रिक्टली क्या ना करें। ट्रेडिंग में स्ट्रिक्टली इंट्राडे और शॉर्ट टर्म ना करें, सबसे पहला एडवाइस। सिर्फ लॉन्ग टर्म करें। Market is for long term people. यहां कोई इनकम बना के सक्सेसफुल नहीं हुआ है, ये मेरी बात आप लिख लें। सुजीत कहते हैं I am not going in stock due to not idea about this. हाँ हाँ सुजीत जी मैं समझ रहा हूं आपका आइडिया नहीं है, फिर भी आप इंट्राडे की बात कर रहे हैं। आपको आइडिया नहीं है तो niftymillionaire को फोन करें, आप आइडिया लें, हम सिखाएंगे आपको, बताएंगे कैसे करें। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप इंट्राडे करने लगे हो वन मंथ का करें, मत करें वन मंथ का। Which time frame for Nifty gives optimum returns? Oh my God, मैं कोई भविष्यवक्ता नहीं हूं, प्लीज ऐसे सवाल ना करें mister Rajendran. I am not going to answer such question. These are just predictability in the market. Long term means, can you mention in numbers? Safir, long term means actually it should be for at least 5 to 10 years. But just to check, if you want to know, at least be for 1 year in the market. One, the best would be, be look, one of the most successful economists, Mr. Chanakya, he has said, you can only come to know about a business when you stay in the business for 1000 days. So the best would be, be there in the market for 3 years, but with, be with discipline. Safir, I hope you understand my, uh, the meaning of my answer. Be there with discipline. Sujit said, I would like to make decision on buying and selling and holding myself that make me comfortable. Yeah, please do that. That's good. Life is uncertain and so the stock market. Absolutely. Sujit कहते हैं, for long time I'm in mutual fund. Yes, but be there in the stock market also, because mutual fund average return is, the average return for mutual fund for 10 to 15 years is only 10 to 12%, which is very much equivalent to our inflation rate. However, in stock market, if you are disciplined, generating a, a income of, uh, sorry, a return of 20-25% average is possible. So Sujit, also put some money in stock market. I'm not asking you to put a huge amount. Put at least 1 lakh rupees, 2 lakh rupees, and do compounding here also.
Okay. Uh, thank you. Money is the powerful thing that at present scenario which has impact on our life. Absolutely, money is a powerful thing. No doubt about it. But money is made only long term. That is also true. Accept that fact and work on long terms goals. Guru says, what is this offer popping up on the screen? Offer आपको दिख रहा है. So please, अगर आप in, in case Mr. Guru, if you are not able to understand the offer, you have that number. Call on that number right now. Our entire team is working on Sunday just for you guys so that we can help you. We can give you all information. Call on that number 30987899. Suresh is asking membership fees. Please call on that number, Suresh. 30987899. Daya says today's session is very good. Thank you so much, Dayaji. It's all because of you also. You have supported me and that gives me motivation to work with full energy here. Sir, are you working only in Nifty or teaching technique for buy and sell? We working in Nifty future and equity cash. And of course, we are helping you to understand how you can sustain in market for long term. It's not only buy selling. There are so many other things which help you to sustain in the market. In the entire year, we also give you 10 to 15 good reports so that you can enrich your knowledge. Then 3 lakh invested every year for 5 long years, term investment after 5 years. I could not understand, Mr. Naren West. What are you saying? Uh, okay, Chitranjan Kumar, how to study a business, study material, where to get. Uh, Chitranjan Kumar, we give you a lot of you know business reports also. How you can get those business reports, please call on the number, you can get those numbers. We prepare entire report. You can get those reports from us. Saurabh says, I have made 17% through the last 5 years on my whole capital. You saying, Saurabh, 17% in the entire 5 year? If that is the case, no problem. अब तो जो हो गया सो हो गया सौरभ जी, आगे उसको और अच्छा करिए। एटलीस्ट आपका रिटर्न इतना होना चाहिए लॉन्ग टर्म में, specially I am not saying कि एवरी ईयर ये पॉसिबल होगा, बट लॉन्ग टर्म में आपका रिटर्न इतना होना चाहिए सो that आप इन्फ्लेशन को बीट करें। Rajendra Kumar Dalal says, if a trader min, uh, running age is 60 plus, what is the long-term definition for them? Mr. Dalal, tell me one thing. Are you looking forward to be alive at the age of 70? पहले आप मुझे इस सवाल का जवाब दीजिए, क्या आप, आप अंदर से सोचते हैं कि आप 70 साल तक जिएंगे, आप 80 साल तक जीना चाहते हैं?
Sanjeev says, a great meeting. Thank you so much, Sanjeev. Thank you. Saurabh ji कहती हैं, you are doing a good job. Thank you, Saurabh ji. I am saying every year. अच्छा, every year 17%. So that's a good return, Saurabh. But इसको मेंटेन करें। ओके, तो राजेंद्र कुमार दलाल जी ने क्वेश्चन लिखा था कि 60 प्लस अगर उम्र है किसी की, उसके लिए लॉन्ग टर्म का डेफिनेशन क्या है। मैंने उनसे एक सवाल किया कि राजेंद्र दलाल जी, क्या आप 70-80 साल की उम्र तक जीना चाहते हैं? उन्होंने कहा यस। तो सर वही है सीमा, जब आप 70-80 साल के तक जी सकते हैं तो आप उस टाइम तक इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं कर सकते, रिटर्न क्यों नहीं जनरेट कर सकते? Partha says, what is average inflation? Consumer inflation is somewhere around 10 to 12%. What is this offer popping up? Guruji, tell me one thing. I'm asking you, please call on that number, sir. If you don't wanna call, just give a missed call on that number. Our office people will call you and they will help you with the off. Or do one thing, Mr. Guru, you drop your number here. We will call you back. Sujit, it seems you speech on spirituality or religion related topic as per your motivating punch in between. No, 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 Sujit, I'm not on religion at all. Yes, it's spirituality, that's true, but no religion. I don't do all these things. I only interested in helping people, helping people to work on their finances. And of course, if your finances is improved, your relationships improved, your life improved, your health improved. So that's the reason I'm working on your finances. And spirituality plays a very important role when you want to have a good life, good, strong finances. Sanjeev says it was great meeting. Same here, Sanjeev. Partha, what should be the average return yearly to beat inflation? Obviously more than inflation, Partha. If possible, go for at least double of that so that you can become wealthy bit earlier than others. Yes, one very important request from all of you that please share this video to all your known people who want to work on their finances. Look, it's not possible for me to reach to every person in, in the entire India, but through you guys, I can definitely reach to maximum people. Please share this video so that lot and lot of people can know how to go for financial transformation. They should don't, they should not lose their money to those scammers. Because आपको मैंने शुरू के स्लाइड में ही बताया, फाइनेंस वर्ल्ड में आम आदमी के इमोशन से बहुत खेला जाता है। बड़े-बड़े फाइनेंस इंस्टीट्यूट सिर्फ आपके ग्रीड, आपके होप और आपके फियर का फायदा उठा के और पता नहीं क्या-क्या आपको बेचते रहते हैं। वो जानते हैं कि अगर आपको वो रिटर्न की बात करेंगे 10% रिटर्न, 12% रिटर्न, आप खुश, खुश हो जाएँगे और आप फटक से उनके पास इन्वेस्ट कर देंगे। वो गारंटी देंगे, आप खुश हो जाएँगे। वो फ्री ट्रायल देंगे, वो खुश हो जाएँगे। आपको बोलेंगे एक्यूरेसी, आप खुश हो जाएँगे और आपसे करवाएँगे। तो प्लीज ये वीडियो शेयर करें फेसबुक पे, और ये लिंक भी हमने यहाँ दे दिया है आपको।
ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को फायदा हो। Now coming back to questions. Partha says, what should be the average return yearly to beat inflation? As I said, Partha, return should be more than 12. अगर average 20% if you are able to generate from the market, CAGR 20%, that is going to be good. It's better generate 25%. Yes, but 20 भी है CAGR, तो that's a good return. CAGR you understand, annual return होना चाहिए आपका। जरूरी नहीं कि हर साल 20 मिले आपको, किसी साल 10 मिला, किसी साल 30 मिला, तो दो साल का 20% हो गया। Manoj, Manoj says how much capital is needed. That depends, Manoj, how much you want to go ahead with. If you want to start your investment with Niftymillionaire, you have to have 1 lakh to 1.5 lakh rupees. This is the limit, minimum limit we have asked in your portfolio, and that should be your own fund, not broker's limit. Sujit asked, any blog or site maintained? Yes, our site is niftymillionaire.com and you will get the blog page there. Amit, uh, Amit ने वापस से क्वेश्चन पूछा, for joining working method as Nifty Millionaire. Uh, we have two, as I said, two segments, Nifty Future and Equity Cash. For Nifty Future, you, we, you require minimum 1 lakh rupees. For e-, Equity Cash, you require minimum 1.5 lakh rupees. Daya says thank you. Thank you so much, Daya. आपने बहुत यहाँ पे, अ, बार-बार अच्छी-अच्छी बातें भी की, उसके लिए भी बहुत-बहुत शुक्रिया। देखिए, आप लोग इस तरह से शेयर करते रहते हैं तो मुझे भी बहुत मोटिवेशन आता है। मैं फिर से एक अच्छे टॉपिक के साथ लौटूँगा कुछ दिनों के बाद। तब तक के लिए please work on your financial transformation, और जैसा मैंने आपको कहा है, अच्छे कर्म करते रहिए, आपका कर्मा आपको जरूर मदद करेगा। और रैशनल सोचिए, किसी की भी बातों में आके कुछ भी इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, अपना दिमाग लगाइए कि क्या ये पॉसिबल है। और दूसरी बात, शिकायत मत कीजिए, don't cry. आप हर चीज कंट्रोल नहीं कर सकते, आप अपने आप को कॉन्सेंट, अ, सॉरी, जरूर कंट्रोल कर सकते हैं, तो अपने आप पे कंट्रोल कीजिए। संजय का एक लास्ट क्वेश्चन लेता हूं। Is concentration of all wealth in equities may be on long term, don't pose risk, say at patiently waiting for 10 years. देखिए संजय, रिस्क तो है, रिस्क कहां नहीं है। आप एफडी में पैसे डालते हैं, एफडी में आपको रिटर्न कितना मिलता है, आज के टाइम में जो रिटर्न मिला मैं उसकी भी बात ले लूं। अब तो आपको पता है, मैं ये बात पहले भी डिस्कस कर चुका हूं, अगर आपको निफ-, अ, अ, फिक्स्ड डिपॉजिट में पोस्ट टैक्सेस रिटर्न 6% का मिल रहा है, और जैसा मैंने आपको बताया इन्फ्लेशन आज के टाइम में 12% का है कंज्यूमर इन्फ्लेशन, इसका मतलब है कि you are losing 6% every year. So that is a bigger risk. At least in stock market you have chances to make money in long term. You know, long term में risk is very minimum.
But risk is there. And Sanjay, please, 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 is my request, humble request to you, don't worry about risk much. If you don't take risk, you will not get reward. The simple funda is this. आपने हिंदी फिल्मों में भी सुना है ना ये डायलॉग कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पड़ता है, तो फिर क्यों सोच रहे हैं आप रिस्क के बारे में? I am an investor for last 25 years in stock market, but with only one, 1.5 lakh, don't you think it's a risky to create wealth? No, Mister Saurabh, why not? Because मैं 5-10 करोड़ वेल्थ बनाने की बात नहीं कर रहा हूं। ये तो मिनिमम अमाउंट रखा है हमने। बाकी जिनको बड़ा वेल्थ बनाना है, जिनके पास पैसा है, ऑब्वियसली वो ज्यादा अमाउंट बोल सकते हैं। मैंने ये नहीं कहा कि आप सिर्फ 1.5 लाख रखें, मैंने कहा ये मिनिमम क्राइटेरिया है, आप ज्यादा तो जितना चाहे उतना रख सकते हैं। It depends upon you. और मोस्टली मिडिल क्लास के लिए वन, 1.5 लाख रुपीस भी डालना एक, एक बड़ा अमाउंट है। सुजीत ने अपना नंबर दिया है and you asking us to call. Okay, our people will call you Sujeet. Thank you so much for your number. And Sanjay says agreed on risk part, Akbar was emperor despite less wise than Birbal. Absolutely Sanjay, absolutely. So please इस बारे में ना सोचे। मनोज सेज कितने पैसे से शुरू कर सकते हैं? मनोज, आ, आप शुरू 1 से 1.5 लाख रुपए से आपको करना होगा। बाकी ज्यादा इंफॉर्मेशन लेने के लिए प्लीज मनोज, या तो आप अपने यहाँ नंबर ड्रॉप कर दें या उस नंबर पे कॉल कर लें जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, zero two two three zero nine eight seven eight nine nine. कांति भाई कहते हैं निफ्टी फ्यूचर इज बेटर और स्टॉक फ्यूचर is better. कांति भाई बोथ आर बेटर. आप जिस चीज को अच्छे से कर पाएँगे बेटर। अब कोई मुझसे पूछे कि फुटबॉल इज बेटर और क्रिकेट, क्रिकेट is better, India में क्रिकेटर ज्यादा पैसे कमाते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि फुटबॉल इज बैड। वर्ल्ड में football players are, you know, entire world में football players are making more money than cricketers. ये तो क्वेश्चन ही गलत है। और Rupansh sir can recommend any type of book which helps to learn more about intraday trading. Rupansh, मैं intraday trading को कभी सजेस्ट करता ही नहीं हूं, तो मैं सही इंसान नहीं हूं आपको बुक बताने के लिए। और मेरी एक पर्सनल रिक्वेस्ट है, मत करें इंट्राडे रूपांश। पूरे वर्ल्ड में intraday trader are losing huge money. You know why intraday doing is very tough? पूरी दुनिया में डेली के 2 से 3 हजार घटनाएँ होती हैं, and which incident will affect stock market nobody knows. So as an individual, what your duty becomes is, first of all, collect, be updated about all those events, which is impossible to be updated about two to 3,000 events. Then if you, even if you could collect those events, analyze those events, then make your own decision and then execute those decisions.
It's not possible for any individual. It's very tough. Even if you become a whole time, full-time trader, then perhaps you can do some good in intraday. But otherwise, don't do this. It's a stressful business intraday. And anyway, if you're still stubborn, जैसा मैंने कहा, I cannot control you. So then I'm not the right person. MN says, thanks sir once again. Thank you so much, MN, for your compliment. I agree that direct investment in the stock market necessary, but only for a small percent of your net worth. You cannot ignore power of mutual funds too. I am not ignoring power of mutual fund, Anantha. Look, what will happen? Let's say you invest 2 lakh rupees. And if you do, you invest 2 lakh rupees in mutual fund, you invest 2 lakh rupees in stock market directly. After 20 years, whatever return stock market will give you, considering all the discipline and very good conviction and very good way, the same wealth would be generated by mutual fund in 50 years. That's the difference. Because in stock market, you get more return. In stock market, if you're disciplined, generating 20 to 25% return is possible. CAGR I'm talking about. And you have written yourself that mutual fund gives long-term 15%. So now tell me, if you are getting 15% return and you are getting 25% return, which one you should go for? Obviously, you will say 25%, but again, I'm saying don't go for only 25%. Do both. Guru says, thank you. Sir, thank you so much for you also invest your time. Okay, so it's time to sign off now from this session. Thank you so much, all of you. It was great learning day for me too, to be with you guys. It was great time. It was a very close topic for me, heart. Anantha, risk is high, so reward is also high. Why you only seeing risk? Tell me one thing, mutual fund mein there is no risk? Then why every mutual fund says that mutual fund investments are market to subject risk? And you can avoid risk. There are so many ways. I'm, I'm agree to you that risk is there. So reward is also there. That's the reason I told you do both. Yeah, comparatively lower. Comparatively lower, Anantha, that's true. But again, now, if I say no, it's not lower, it's more than that, then what? And I will prove you now. In India, there are seven to 800 schemes in mutual fund as of now. If I talk about only equity-based mutual funds, there are more than 400 equity-based mutual funds in India. Now, how you will come to know which mutual fund is going to give you 15% average return in next 10 years? Don't you think it's a very risky thing to find out?
Similarly, there are so many risks involved in mutual fund also. So, but I'm again not saying to go, not go for mutual fund. Go for both. Don't ignore any of them, I'm saying. I am a full-time trader trading derivatives. I understand risk better than the common man. I'm not saying you don't understand risk. Okay, just tell me one thing. Tell me two mutual funds which you think in 10 years they are definitely going to give 15% return. Can you tell me that? You cannot. So that's again risk in the mutual fund. I, and, and still I'm not saying to go for not go for mutual fund. Go for mutual fund, go for direct equity, go for both. Don't ignore one. Rupan says, but sir, I want to make future in this business and I'm not doing any other work. Okay, Rupanshu, you want to make future in this business. It does not mean you will do intraday. Ra- Rajen Dalal says, sir, please tell us your mobile number so that contact can be done by us. Please, all of you who wants mobile number, make a note of this mobile number here. The mobile number is 9324 85 55 50. I will read the number again. I know पहली बार में कितना भी बोल दो कई लोग रेडी नहीं होते। So the number again is 9324 85 55 50. And Mr. Dalal, also make a note of this landline number which is there, 02230987899. And as I said, you can just give a missed call on this number, 9324855550. Sorry, you're missing 15. It should be 45 in between. Yes, please call on that number if you want. And you can also call on landline, as I told you. It both belongs to us. So don't worry at all. Thank you so much, everyone. Now I think I have answered, uh, too many questions. I am still ready to answer. This is 3:11. I will be signing off by 3:15. If anyone has any question, please put down your questions. I just have 4 minutes left. मेरा भी संडे है भाइयों, जाने दो। <laughs> But yes, mister Anantha, Anantha से मैं एक बार फिर से बात कर लूँ। Anantha, do you, I mean, I hope that you know आप जो चाहते थे वो आंसर मैं कर पाया आपको। मैं एक बार फिर से कहूँगा, do both, do mutual fund, do direct equity also. दोनों को इग्नोर ना करें, दोनों पावरफुल चीज हैं, क्योंकि दोनों में इन्फ्लेशन बीट करने की क्षमता है। So do everything, do mutual fund, do equity, do long term. Whatever you're doing, do long term. Don't make any short term goal. I just have 3 more minutes. Should I sign off? कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा? ओके, मुझे ऐसा लग रहा है शायद अब सबके क्वेश्चंस खत्म हो गए या मोस्टली लोग चले गए होंगे। संडे है, मैं समझ सकता हूँ, तो मैं भी चलता हूँ अपना संडे एंजॉय करने। Thank you everyone, thank you so much. भगवान आप सबकी financial transformation में आपकी मदद करे। Thank you, bye bye.